अब कैसे हो? बेटर हो ना? अच्छे से तैयारी चल रही है? कल का आपने सिलेबस देखा था, कल का आपने पूरा यानी कि जो आपने किया था टेस्ट उसको पूरा आपने प्रोफिट किया था, एक बार देखा था किसके कितने सही हुए थे, किसके कितने गलत हुए थे, कुछ आपको आइडियाज हैं इसके बारे में? अगर हम आपसे बात करें तो यहाँ पे ध्यान से समझ लीजिएगा एक बार आपको फिर से कि आज क्या है आपका, आपको बताया गया है आज आपका क्या टर्न है। आज आपके रेलवे के अति महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आपको बताने हैं और RAILWAYZONE आपको पढ़ाना है। यानी क्या पढ़ाना है आपको? RAILWAYZONE की हमें पूरी जानकारी देनी है आज आपको, यानी कि आप जान जाओगे RAILWAYZONE है कैसे होते हैं। सत्रह RAILWAYZONE हमारे हैं तो उन्हें हम कैसे याद रख सकते हैं बिल्कुल आसान और एकदम शॉर्ट तरीके से। समझ रहे हैं आप ना, कैसे हमें पढ़ना और कैसे आपको समझना है बिल्कुल। और यहाँ पे एक बात और ध्यान समझिएगा, आज आपके पास पचास ऐसे क्वेश्चंस होंगे, यानी कि हम बात करें तो पचास क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि रेलवे से हैं। ठीक है, रेलवे की अगर हम बात करते हैं तो पचास क्वेश्चंस रेलवे के हैं जिनका आंसर आपको करना है। क्वेश्चंस मैं करूंगा यहाँ पे, लेकिन सबसे हैरानी की बात यह है कि ऑप्शन नहीं है। जैसे कि कल आप लोगों ने कहा था कि ऑप्शन नहीं रहेगा, आज टेस्ट नहीं है सर। हाँ सर, आज आपकी क्या है, थर्ड मई है, यानी कि तीसरा आज जो है मई की तीसरी तारीख है। आपका जो टेस्ट बताया गया था वो क्या बताया गया था, दो तारीख और चार तारीख को टेस्ट बताया गया था ये आपको। तो कल एक टेस्ट हुआ जिसके लिए आपको एक दिन का गैप दिया गया है ताकि आप अच्छे से अपना प्रिपरेशन कर लो, पढ़ाई कर लो, और फिर चार तारीख को हम क्या करेंगे, आपका फाइनल टेस्ट यानी कि लास्ट टेस्ट आपका जो है फाइनल फॉर चार तारीख को हो जाएगा। ठीक है, तो ये ध्यान रखने वाली बात थी आपको जो बता दी गई है। आज आप प्रॉफिट कर लीजिए, पढ़ लीजिए। अब हम क्या करना है, हमें आज डायग्राम के माध्यम से आपको रेलवे के सत्रह जोन समझाने हैं और पचास क्वेश्चंस के आंसर आपको देने हैं जो रेलवे के रटे रटाए क्वेश्चंस हैं, रेलवे की जानकारियां हैं, रेलवे से जुड़ी कुछ बातें हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं फटाफट हम करते हैं क्या है अपना। सबसे पहले इसको यानी कि इरेज कर लें और अपनी देखते हैं हमारे इमेज के माध्यम से क्या है हमारे सत्रह जोनों का इतिहास और सत्रह जोन हमारे कैसे हैं। देखिए आपके सामने इमेज आ चुकी है, बहुत ध्यान से सोच समझ करके इमेज पर गौर करिएगा और सिर्फ मेरी बातों को आप सुनते रहिएगा। ठीक है, करना क्या है, आपका पूरा जो ध्यान है वो पूरा ध्यान कहाँ लगाना है, आपका पूरा ध्यान लगाना आपका किस पे, आपकी इमेज पर होना चाहिए, यानी फोन पर। देखिए आपका यानी कि अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो ये इंडिया, अगर हम सपोज that ये अपने भारत को मान लें, अगर हम, ठीक है, अगर हम भारत को यहाँ पे, ये हमारा भारत है, प्यारा भारत, ठीक है, अगर हमने अपने भारत को बना लिया है, ठीक है, अगर हम ये अपना भारत बना लेते हैं, ठीक, तो अगर हम बात करते हैं तो ये हमारा एक ऐसे, कुछ ऐसे और कुछ ऐसे हमारे भारत का आकार आता है। यानी कि जैसे हम कहते हैं वर्गाकार या पतंगाकार हमारे भारत का आकार ऐसे कुछ आता है ना, ऐसे आता है, फिर ये हमारा यहां से मिल गया। ठीक है, तो हमने क्या काम कर लिया है, ये आपको मैंने ऐसे डायग्राम बता के दिखा दिया है कि हमारा ये स्क्वायर शेप में पूरा आएगा। तो उसी के आधार पर ये RAILWAYZONE को मैंने इसी में डिवाइड कर दिया है। जैसे ये था तो आपको लगता क्या है, ये इंडिया है, तो अगर ये स्क्वायर है, स्क्वायर को हमने ऐसे कर लिया, फिर इसी की लाइन हम नीचे निकाल के लेके जा रहे हैं ऊपर, तो ये बिल्कुल सेम ऐसे it is as it is आपको दिखेगा कैसे, मैप जैसा, जैसा आपको दिखाया गया है, बना हुआ है।
अब हमें करना क्या है कि हमारे इंडिया में अगर हम पूरब की बात करते हैं यानी कि ईस्ट की बात करते हैं तो ईस्ट हमारा कहाँ होगा, ये हमारा ईस्ट होगा, फिर ये हमारा क्या होगा, वेस्ट होगा, ये हमारा साउथ होगा और ये हमारा नॉर्थ होगा, ठीक है ना, यही तो होगा ना भाई। अब हमें करना क्या है, अब हमें इसी के अकॉर्डिंग अपने मुख्यालय यानी कि रेलवे सत्रह जोनों को फिल कर देना है और कुछ नहीं करना है। अब अपने अगर हम उस पर चलते हैं, इस इमेज पे देखें पी पी टी पे, तो देखिए पी पी टी पे साफ साफ लिखा हुआ है कि यानी कि हम बात करते हैं तो साउथ रेलवे यानी कि एस आर की बात करते हैं तो एस आर आपका नीचे लिखा हुआ है चेन्नई साउथ रेलवे, ठीक है। फिर बात करते हैं नॉर्थ रेलवे, तो यानी कि एन आर उत्तर रेलवे, एन आर है ना ये आपका नॉर्थ रेलवे यानी कि दिल्ली उत्तर रेलवे आपका है ना, दिल्ली पे आप जाते हो दिल्ली उत्तर रेलवे। फिर हम बात करते हैं तो ई आर यानी कि पूरब का रेलवे आपका पूर्वी रेलवे देखिए लिखा हुआ है आपका, तो पूर्वी रेलवे की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे क्या हो रहा है आपको पूर्वी रेलवे में कलकत्ता, यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है पूर्वी रेलवे ना, लेकिन उसके ऊपर भी देखिए पूर्वी रेलवे और लिखा है जिसके ऊपर हम चर्चा करेंगे लेकिन बाद में। इमेज पे देखते रहिएगा आप, ध्यान से बातों को सुनिएगा और इमेज में उसको सर्च करिएगा, बिल्कुल जैसे कि कहते हैं ज्योग्राफी मैप से पढ़ी जाती है वैसे ही आपको याद हो जाएगा। इसीलिए मैंने यहाँ पे नहीं बनाया है क्योंकि आप एक बार व्हाइट बोर्ड देखोगे यानी कि आप इस पे देखोगे, आपको करना क्या है सिर्फ और इमेज को देखते रहना और मेरी आवाज को सुनते रहना आपको, बस और कुछ नहीं करना है, आंसर भी नहीं करना। चाहो तो आप फुल स्क्रीन कर लो उसको, ठीक है, मैक्सिमाइज कर लो आप ताकि आपको और अच्छे से इमेज दिख जाए। अपने फोन पर आप इसे कर लीजिए, ठीक है। लैपी अगर आपके पास है तो लैपी पे फुल स्क्रीन कर लीजिए ताकि आपको अच्छे समझ में आ सके, ठीक है। अब देखिए अगर हम बात करते हैं तो उत्तर रेलवे हो गया हमारा, दक्षिण रेलवे हो गया यानी कि साउथ रेलवे हो गया हमारा, नॉर्थ रेलवे हो गया, ईस्ट रेलवे हमारा हो गया। वेस्ट रेलवे की बात करते हैं, देखिए आपकी पी, उस पे पी पी टी पे इमेज में लिखा हुआ वेस्ट रेलवे यानी कि मुंबई चर्च गेट यानी कि लिखा हुआ पश्चिम रेलवे, तो ये यानी कि वेस्ट रेलवे हो गया आपका, क्लियर है। अच्छा अब बात करते हैं यहाँ सेंटर में एक रेलवे है यानी कि सेंटर देखिए मध्य रेलवे कह रहा है और ये सेंटर बीचों बीच में सेंटर आ गया है, ठीक है। तो सेंटर की अगर हम बात करते हैं, सेंटर के नीचे लिखा हुआ है मुंबई बी टी, ठीक है, ये मुंबई बी टी यानी कुर्ला वाली है, ये सीन है मुंबई बी टी, यहीं से यानी कुर्ला तक ट्रेन चलाई गई थी, पहली आपकी इलेक्ट्रिक ट्रेन चलाई गई थी, ठीक है। तो ये मुंबई सी एस टी छत्रपति शिवाजी टर्मिनल की अगर हम बात करते हैं, चर्च गेट वाली इधर है, ये मुंबई बी टी है, ठीक है, ध्यान रखेंगे आप। अब दूसरी बात करते हैं, ये अगर सेंट्रल है, सेंटर केंद्र बिंदु है हमारा, ये सेंटर पॉइंट है, तो इसके इसके बीच की दूरी मध्य कहलाएगी, सेंटर कहलाएगी, और इसके इसके बीच की दूरी सेंटर कहलाएगी, ठीक है, यानी कि मध्य कहलाएगी। सेंटर से नॉर्थ की दूरी जो बीचों बीच होगी वो मध्य कहलाएगी, इससे और इसके बीच की दूरी मध्य कहलाएगी, ठीक है। फिर अगर एक दिशा हम ऐसे ले जाएं और एक ऐसे ले जाएं और फिर एक हम ऐसे लेके जाएं और फिर इधर लेके चले जाएं, तो आप क्या कर सकते हैं हम, देखिए ये भी तो एक होगी दिशा आपकी, जिसे क्या कहते हैं, अगर ये एन है और आर है तो ये एन आर ही तो होता है आपकी दिशा, यानी कि नॉर्थ आपका पड़ता है एन आर, यानी कि पढ़ते हैं सॉरी इसे कहेंगे एन ई, यानी कि उत्तर पूर्व कहते हो आप इसे, ऐसे ही क्या कहते हो एन डब्ल्यू, ऐसे पढ़ते हो आप ना। फिर यानी कि दोनों के बीच की दिशा को आपको मालूम हो जाती है दिशा हमारी कौन सी है। तो दिशाएं आपकी कितनी होती हैं, अगर सिविल के पर्पस की बात करते हैं, दिशाएं आपकी आठ सामने लिखी हुई हैं, लेकिन जैसे एक उसमें कहावत के तौर पर कहते हैं दिशाएं दस होती हैं, ठीक है। ये आपका है ना पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, और ये की पूर्व रेलवे उधर, या आपको इधर आठ ये हो गई, चार ये हो गई, चार ये हो गई, आठ, एक अंतरिक्ष और एक जमीन, यानी कि एक ऊपर एक नीचे, दस कहते हैं, लेकिन दस होती नहीं है, सिर्फ आठ होती हैं आपकी, यानी कि दिशाएं, ठीक है। अब हमें करना क्या है यहाँ पे, अब हम फिल करते चल रहे हैं बिल्कुल। देखिए अगले पॉइंट से अपने उसमें आपका हम शुरू से चलते हैं, यानी कि एक एक सीक्वेंस से चलते हैं और सीक्वेंस आप समझते हैं। यहां पे सबसे पहले पूरब की ओर आते हैं, तो पूरब में क्या लिखा हुआ है, कलकत्ता पूरब का यानी कि रेलवे का मुख्यालय, पूरब रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, कलकत्ता है, ठीक है। अच्छा, मध्य के बीच में देखिए लिखा हुआ है हाजीपुर और लिखा हुआ है, तो वो बीचों बीच सेंटर पॉइंट है, यानी कि सेंटर पॉइंट अगर है तो ई और इधर क्या सेंटर के बीच में है, तो हम ई सी आर लिख सकते हैं ना, यानी कि ईस्टर्न सेंट्रल रेलवे कौन है आपका, हाजीपुर, ठीक है। फिर अगर हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, आप देखते हैं ऊपर यानी चलते हैं तो उत्तर की ओर देखते हैं तो दिल्ली आपको मिल गया, लेकिन उत्तर और पूरब के बीच में एक जो रेखा गई हुई है, यानी कि इसकी बात हम कर रहे हैं, तो ये आपका है उत्तर पूर्व रेलवे, ठीक है, जो कि आपका है मालेगांव। लेकिन मालेगांव से जब विभाजन हुआ मालेगांव का और मालेगांव से कट करके बना गोरखपुर, तो ये बीचों बीच में नहीं आया है, ऊपर गया है। इसे भी हम एन ई आर कहते हैं, गोरखपुर, यानी कि क्या है ये, यानी कि ये उत्तर पूर्व का मुख्यालय है गोरखपुर, क्लियर है। फिर देखते हैं हम क्या करते हैं अगला इसमें, अगर अगले पॉइंट से देखते हैं यहाँ पे, तो अब आते हैं दिल्ली और सेंट्रल के बीच में आपका आता है उत्तर मध्य रेलवे, जो कि इलाहाबाद है, जिसे हम कहते हैं N C R, Northern Central Railway, clear है, यानी कि हम उसको अच्छे से फिल करके समझते चलेंगे। फिर आप पश्चिम की ओर बढ़ते हो आप, तो पश्चिम की ओर फिर यहाँ पे आपकी आती है क्या है, यहाँ पे वेस्ट जो है एन है नॉर्थ, यानी कि पश्चिम उत्तर आपका ये आ गया दिशा। तो पश्चिम उत्तर दिशा में अगर हम बात करते हैं तो एकदम लास्ट में अभी कोई मुख्यालय नहीं बना है, लेकिन सेंट्रल में मुख्यालय देखिए बन चुका है। तो उत्तर पश्चिम यानी कि जबलपुर कहलाता है, उत्तर पश्चिम का मुख्यालय आपका क्या है, जबलपुर। फिर आप आते हो क्या पश्चिम में, तो पश्चिम में आपका चर्चगेट जैसा कि मैंने आपको बताया, लेकिन ये और सेंट्रल के बीच में एक मध्य है, यानी कि मध्य की बात करते हैं, सेंट्रल है, मिड है, तो ये आपका क्या होता है, आपका डब्ल्यू सी आर लिखोगे ना, वेस्ट सेंट्रल रेलवे, जो कि आपका जबलपुर आएगा, क्लियर है। अभी देखिएगा इसमें एक कम है, अगर ध्यान से देखोगे तो एक आपकी कमी मिलेगी आपको, कौन सी कमी मिलेगी वो देखेंगे ध्यान से। यहां पे देखिए अगली बात हम करते हैं, तो जैसे ही नीचे आते हैं आप, यानी कि दक्षिण पश्चिम रेलवे की ओर बढ़ते हैं आप, यहाँ पे दक्षिण पश्चिम रेलवे आप जैसे आते हो तो यहाँ पे अभी कोई मुख्यालय बना आपका कौन है, यहाँ पे कोई मुख्यालय दक्षिण पश्चिम का अभी नहीं बना, लेकिन यहाँ पे उससे पहले थोड़ा सा मुख्यालय बना दिया गया है, जो कि किसकी बात करते हैं हम, वो हुबली की बात करते हैं। एक हुगली है, एक हुबली है, ठीक है। ये आपका क्या है, कर्नाटक तमिलनाडु का, कर्नाटक वाला इलाका है, ये हुबली आपका है, उधर का याद करेंगे हुबली हो गया। ये रेलवे आपका बन गया ना दक्षिण पश्चिमी रेलवे, यानी कि अगर हम बात करते हैं तो वेस्ट जो है वेस्ट आपका रेलवे है, वेस्टर्न रेलवे चलता है आपका यहाँ से। फिर यहाँ पे हम बात करते हैं नीचे और अगर आते हैं तो यहाँ पे आपका चेन्नई साउथ में है, लेकिन चेन्नई से जस्ट ऊपर अगर हम बढ़ते हैं तो यहाँ पे चेन्नई और सेंटर के बीच में देखिए मध्य लिखा हुआ है आपके, यानी कि पी पी टी पर देखें तो दक्षिण मध्य रेलवे की बात करते हैं तो यहाँ पे दक्षिण मतलब साउथ सी आर, यही तो लिखोगे आप भाई, यानी कि साउथ सेंट्रल रेलवे आप यही कहोगे इसको। फिर हम अब आगे बढ़ते हैं, इधर की ओर बढ़ते हैं तो इधर हमारी कौन सी दिशा है, हमारी दक्षिण पूरब दिशा है, यानी कि साउथ ईस्ट हमारी ये दिशा है। साउथ ईस्ट में अगर हम बात करते हैं दो हमारे पास है, यानी कि साउथ ईस्ट में आपका बिलासपुर देखिए लिखा हुआ है बिलासपुर, और बिलासपुर से यानी कि थोड़ा सा कट करके रास्ता निकलता है ऐसे साइड में, हालांकि एकदम सेंटर में नहीं है लेकिन साइड में है, ये आपका बनता है कोलकाता, ठीक है, यानी कि दक्षिण पूर्व रेलवे आपका है ये कलकत्ता। एक कलकत्ता उधर का रहा, एक इधर का पार्ट है कलकत्ता दक्षिण, ये दक्षिण पूर्वी भाग है कलकत्ता का, ठीक है। फिर यहाँ पे बात करते हैं, यहीं पर अगर थोड़ा सा ध्यान लेके चलें तो साइड में एक आपका ऐसे सेंटर में बन के आता है उड़ीसा, यानी कि भुवनेश्वर, ये देखिए नहीं था आपकी पी पी टी में, ठीक है, भुवनेश्वर ये नहीं था। भुवनेश्वर जो आपका आता है ये आपका किस में आएगा, उड़ीसा में आएगा भुवनेश्वर। और भुवनेश्वर की बात करते हैं तो इसे क्या लिखेंगे आप, ई सी आर, पूर्व सेंट्रल रेलवे। क्या है ई सी आर, कलकत्ता से इधर बीच में पड़ेगा उड़ीसा, उड़ीसा में तो भुवनेश्वर राजधानी वहीं के है, तो इसे ई सी आर कहेंगे, जो है ईस्टर्न सेंट्रल रेलवे ये होगा। फिर आप आते हो वापस कलकत्ता पर, और कलकत्ता के ऊपर देखते हो क्या है आप, छोटा सा लिखा हुआ है मेट्रो, ठीक है, यानी कि हम बात करते हैं तो मेट्रो का जो मुख्यालय है उस मेट्रो के मुख्यालय को लेकर के हमारे पास हो जाते हैं सत्रह मुख्यालय। अगर आप गिनना चाहो तो गिन के देखो कैसे, देखिए मालेगांव एक हो गया, उत्तर रेलवे यानी कि दिल्ली दो हो गया, उत्तर पश्चिम कोई मुख्यालय है नहीं, लेकिन उत्तर पश्चिम के नीचे अगर हम बात करते हैं जयपुर तीन हो गया आपका। फिर पश्चिम यानी कि हम बात करते हैं मुंबई चर्चगेट चार हुआ, चार हुआ, जबलपुर पांच हुआ, यानी कि मध्य रेलवे की अगर हम बात करते हैं तो ये आपका छह रहा, यानी कि मुंबई बी टी की। सातवें नंबर पे देखिए आपका कौन सा रहा, हाजीपुर आ रहा है। हाजीपुर के आगे ही देखिए लिखा हुआ कलकत्ता पूरब का मुख्यालय है ये, यानी कि ये नौ हुआ। ऊपर मेट्रो चलते हैं तो दस, फिर नीचे आते हैं यानी कि हम आते हैं बिलासपुर ग्यारह, और अगर हम बात करते हैं कलकत्ता बारह, फिर हम बात करते हैं दक्षिण मध्य रेलवे यानी कि सिकंदराबाद, हैदराबाद सिकंदराबाद जुड़वा शहर आपके, ठीक है, तेरह। फिर देखते हैं यहाँ चेन्नई चौदह हो गया, हुबली पंद्रह हो गया, और आपका दक्षिण पश्चिम आपका सोलह हो गया मैंगलोर, ठीक है। अब हम एक हमारे पास कम है जो कि भुवनेश्वर, इसमें आपके नहीं बना था भुवनेश्वर, देखिए इमेज में आपके भुवनेश्वर नहीं है, तो भुवनेश्वर हमारा हो गया सत्रह। अब यहाँ पे जो जानकारी की बातें हैं, सबसे बड़ा जो RAILWAYZONE है वो उत्तर RAILWAYZONE है सबसे बड़ा, यानी कि एन आर हमारा सबसे बड़ा रेलवे मुख्यालय है। सबसे छोटा रेलवे मुख्यालय आप बताओगे, कोई आंसर करना चाहेगा, सबसे छोटा रेलवे मुख्यालय कौन है?
सबसे छोटा रेलवे मुख्यालय अगर हम बात करते हैं तो वो आपका है मेट्रो। ठीक है, मेट्रो रेलवे मुख्यालय सबसे छोटा मुख्यालय है। क्लियर है? I hope आपको ये RAILWAYZONE जो है समझ में आ गया होगा। इस इमेज को बार बार देखिए, बहुत सिंपल इमेज है, आसानी से ये बिल्कुल याद हो जाएगी। ठीक है, आप चाहो इसे अपना अपने अकॉर्डिंग भर फिल कर सकते हो। इंडिया का मैप बना लो, इंडिया के मैप को एक सर्किल में ब्लॉक कर दो। ठीक है, फिर आप दिशाएं निकाल लो, जैसी दिशाएं मैंने बनाई हैं दिशाएं आप निकाल लो, फिर उसमें फिल कर दो। आप देखोगे कि इंडिया के मैप में सारे यानी कि RAILWAYZONE फिट हो जाएंगे इसके अकॉर्डिंग। इंडिया के मैप को आप स्क्वायर में भी कर सकते हो, इंडिया के मैप को आप सर्किल में भी कर सकते हो, जिसमें आपको अच्छा लगे, जिसमें आपको सुटेबल लगे आप उसमें कर लीजिए। इसको एक बार घर पे प्रैक्टिकल सिर्फ कर लीजिएगा, RAILWAYZONE आप कभी नहीं भूलोगे, ये मेरा दावा है, मेरी पूरी गारंटी के साथ मैं बता रहा हूं। ठीक है, तो अब हम चलते हैं किसके ऊपर, अपने क्वेश्चंस के ऊपर, यानी कि हमें क्या करना है, फिफ्टी क्वेश्चंस आपके लिए रेलवे के वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जिनका आंसर देना है आपको। ठीक है, आप तैयार होना, are you ready? यानी कि बिना ऑप्शन के आंसर देना है। अब मुझे मालूम चलेगा कि कौन कितने पानी में है। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा। यहाँ पे पहला क्वेश्चन यहाँ पे आ चुका है। देखिए बोथ लैंग्वेज में है आपको, यानी कि आपकी सुविधा के लिए दोनों लैंग्वेज में प्रयोग कर दिया गया है ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है यहाँ पे, भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? Answer please. मैं आपको ज्यादा समय नहीं दे पाऊंगा, सिर्फ और सिर्फ तीस सेकंड का समय दूंगा आंसर क्लिक करने के लिए। भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? बिना ऑप्शन के आंसर दें, जल्दी क्विक करें। अठारह यहाँ पे अठारह सौ तिरेपन, उन्नीस सौ पांच, बिल्कुल। यहाँ पे अगर हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पे यहाँ पे क्या है, सामंत कह रहे हैं, सामंत कह रहे हैं बिल्कुल सर उन्नीस सौ पांच बिल्कुल सही है। यहाँ पे आप बिल्कुल सही आंसर पहले आपका आया है, उन्नीस सौ पांच में रेलवे बोर्ड की स्थापना हुई थी। ठीक है, अगर हम बात करते हैं दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, मेट्रो मैन उपनाम कौन है? मेट्रो मैन के नाम से किसे जाना जाता है भाई बताएं यहाँ पे, मेट्रो मैन के नाम से किसे जाना जाता है? फटाफट आंसर करें इसका। मेट्रोमैन, भारत का मेट्रोमैन श्रीधरन। देखिए यहां पे अतुल वर्मा कह रहे हैं, बिल्कुल सही है अतुल जी, जिसका पहले ना आंसर आएगा मैं उसका नाम बिल्कुल लूंगा, क्योंकि आज क्विज है, आज देखना यह है कि कौन कितने इसमें है, यानी कि कितनी किसकी कैपेसिटी है, कौन कितना पढ़ने में अच्छा है, ये मुझे आज जानना है। और ये आप अपनी यानी कि इसको आप अपने पढ़ाई के दम पर ही दिखा सकते हो कि सर मैं भी किसी से कम नहीं हूं, सर मेरा नाम है। तो यहाँ पे अतुल वर्मा का पहले नाम आया है। अगर हम बात करते हैं तो उन्होंने कहा सर मेट्रोमैन इंजीनियर श्रीधरन को कहा जाता है। और दूसरी बात, एक बात जान लीजिएगा, ये साउथ से हैं, इनका नाम जो ई लिखा होता है, ई मतलब इंजीनियर नहीं है, ई आर मतलब इंजीनियर है, फिर उसके बाद फिर ई लिखा होता है, फिर श्रीधरन लिखा होता है। ई एक साउथ का नाम है, बड़ा लंबा इनका नाम है, बड़ा अजीबो गरीब नाम है। ठीक है, आप इस पर आज सर्च करना, आपको एक नई जानकारी मिलेगी, कहोगे हाँ ये बात तो मजा है, यानी इस बात में आपको ये बात पता ही नहीं होगी, I sure. ठीक है, चलिए देखते हैं अगला। इसमें एक क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पे, भारत में सर्वप्रथम रेलवे का शुभारंभ किसने किया था? भारत में रेलवे का शुभारंभ किसने किया था, आपको यह बताना है, आंसर दीजिए। भारत में रेलवे का शुभारंभ, देखिए यहाँ पे डलहौजी, सूरज कुमार कह रहे हैं सर बिल्कुल सही आंसर आया है, डलहौजी ने किया था सूरज, ठीक है। डलहौजी की बात करते हैं, अठारह सौ तिरेपन में जब ट्रेन चलाई गई थी तो उस समय कौन था वायसराय? डलहौजी ही था भारत का गवर्नर, ठीक है, उसी ने किया, यानी कि उसी को ये श्रेय जाता है डलहौजी। Very good. चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। यहाँ पे देखिए, भारत में कुल रेल मार्ग की लंबाई कितनी है? आपको भारत की कुल रेल मार्ग की लंबाई बतानी है, आंसर करें, थोड़ा आसपास होगा चलेगा, ठीक है, आंसर आप करिए। हालांकि एक आंकड़ा है, आंकड़े जल्दी याद नहीं होते हैं, लेकिन आप कोशिश करिए एक बार कि इसके आंकड़े बता सकते हैं आप, तो बताइए आंसर प्लीज, आंसर प्लीज करिए। चलिए आंकड़े में यानी कि आप लोग डाउट में हो, आंकड़े कर लो अगर तो अच्छी बात है। किसी के आंसर सड़सठ हजार तीन सौ बारह यानी कि sixty seven thousand three hundred twelve answer आ रहा है आपका। बट अगर राइट आंसर की हम बात करते हैं, यहाँ पे देखिए काफी लोग अपना आंसर दे रहे हैं, सर ऑप्शन दे दीजिए, ठीक है, हाँ बिल्कुल कह रहे हो, ऐसे क्वेश्चंस में ऑप्शन की आवश्यकता पड़ेगी, बट यहाँ पे ऑप्शंस नहीं दिया जा रहा है, इसलिए ऑप्शन आपको नहीं दे सकता मैं, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे तिरसठ हजार सात सौ चौहत्तर इसका राइट आंसर है, sixty three thousand seven hundred seventy four kilometre हमारी रेलवे लाइन है भारत की now this time अगर हम बात करते हैं। अभी कुछ पटरियों को हम डबल लाइन नहीं कर पाए हैं, और हम अगर बात करते हैं छोटी लाइन को बड़ी लाइन में कन्वर्ट नहीं कर पाए हैं। यहाँ पे दो चीज तीन पटरियां भारत में चलती हैं, नैरो गेज, ठीक है, नैरो होती है, एक होती है ब्रॉड गेज, ठीक है, एक होती है मीटर गेज, ठीक है, ये ध्यान रखना आप, क्या है, broad gauge, narrow gauge, metre gauge, ठीक है। नैरो यानी कि अगर हम बात करते हैं तो नैरो आप क्या करते हो कि आपकी जो जींस होती है नैरो बॉटम करते हो ना, कि नैरो बॉटम हमें जींस चाहिए या नैरो जींस चाहिए, भैया नैरो जींस दे देना। नैरो मतलब बहुत पतली, ठीक है, यानी कि पतली की बात करते हैं तो इनके बीच की मैक्सिमम दूरी बहुत कम होगी, ये पहाड़ों में चला जाती है। यानी कि अगर हम बात करते हैं तो चिड़ियाघर जू में जो आप ट्रेन चलती है जिसपे आप बैठते हो, बचपन के वो दिन आपको याद होंगे, तो आप उसको क्या कहते हो, नैरो ट्रेन का यूज कर रहे हो, ठीक है। ब्रॉड गेज भारत में सबसे बड़ी रेल व्यवस्था है ब्रॉड गेज, ठीक है। मीटर गेज की बात करते हैं तो ये नैरो गेज से थोड़ी छोटी होती है, यानी कि हम बात करते हैं इसी मीटर गेज को हटा करके अब हम ब्रॉड गेज कर रहे हैं, यानी कि पूरे भारत में ब्रॉड गेज की तैयारियां चल रही हैं बड़े जोरों शोरों से, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ में आ चुका होगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन, यानी कि पांचवें क्वेश्चन पे चलते हैं हम। यहां पे देखिए लिखा हुआ भारतीय रेलवे का राष्ट्रीयकरण कब हुआ, आंसर प्लीज। भारतीय रेलवे का राष्ट्रीयकरण कब हुआ, मुझे कोई आंसर देना चाहेगा फटाफट, आंसर प्लीज। यहां पे देखिए आंसर आ रहा है सर उन्नीस सौ पचास। यहां पे सोमंत अग्रवाल जी हैं, कौन है ये, अग्रे हैं, इन्होंने कहा उन्नीस सौ पचास में है। यहाँ पे फन विथ राज भी कह रहे हैं सर उन्नीस सौ पचास है। चलिए ठीक, उन्नीस सौ पाँच कह रहे हैं, नहीं इनका रॉन्ग आंसर है। उन्नीस सौ पचास की बात करें, संतोष कुमार का भी आंसर आया है उन्नीस सौ पचास। तो अगर हम बात करते हैं तो उन्नीस सौ पचास में क्या है, अगर हम बात करते हैं तो उन्नीस सौ पचास यानी कि जब हम इंडिपेंडेंट हो गए और उसके बाद जब हम गणतंत्र हुए यानी कि रिपब्लिक जब हम हो गए, तो हमने अपने रेलवे का क्या किया, यानी कि राष्ट्रीयकरण कर लिया गया, नेशनलाइजेशन कर दिया गया राष्ट्रीय, क्योंकि रेलवे का ऐसा विभाग था जिसमें अंग्रेजों ने अपनी पूंजी लगाई थी। भारत में अगर कोई भी व्यवसाय उन्होंने किया है जिसमें उन्होंने अपनी पूंजी लगाई है तो वो सिर्फ रेलवे है, इसीलिए उसमें बाद में राष्ट्रीयकरण उसका हमने किया था, जबकि आजादी के समय हमारा राष्ट्रीयकरण नहीं हो पाया था। काफी लोगों के आंसर यहाँ पे आ चुके हैं, कुछ लोगों के आंसर यहाँ पे गलत भी हैं, ठीक है, कोई बात नहीं, गलतियां होने दीजिए। आज आपकी गलतियां जितनी होती हैं उनको होने दीजिए, क्योंकि यहाँ पे क्या है आपको राइट आंसर मिलने लगेगा, इसी बहाने आप जान जाओगे। देखिए छठा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि रेल मंत्रालय ने विलेज ऑन व्हील नामक परियोजना किस वर्ष प्रारंभ की थी? विलेज ऑन व्हील योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई थी? आंसर प्लीज जल्दी करें। ऑप्शंस ले लीजिए, दो हज़ार तीन, दो हज़ार चार, दो हज़ार छह, दो हज़ार आठ। चलिए दो हज़ार तीन, दो हज़ार चार, दो हज़ार छह, दो हज़ार आठ, कोई आंसर देना चाहेगा फटाफट? चलिए जो ऑप्शन होगा मैं ऑप्शन दे दूंगा, अब आपको ऑप्शन दे दिया करूंगा। बोले भाई जल्दी आंसर करें, सर नहीं पता, ठीक है। अठारह सौ छप्पन कह रहे हैं सर, नहीं है, गलत आंसर है। दो हज़ार चार में ये योजना शुरू की थी, विलेज ऑन व्हील। विलेज मतलब क्या होता है? गांव, और व्हील यानी कि पहिया, यानी कि गांव और शहर के बीच की दूरी को खत्म करना है तो विलेज ऑन व्हील नामक एक योजना चलाई गई थी, यानी कि छोटी लाइनों में छोटी लाइनें हटा करके मीटर गेज को यानी कि गांव गांव तक पहुंचाना इसका उद्देश्य था कि ट्रेन घर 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 तक ट्रेन यानी कि हर शहर तक ट्रेन पहुंचे हमारी। तो गांव को जोड़ने की प्रथा है जिसे हम कहते हैं यानी कि हाँ विलेज ऑन व्हील। ये आपकी एक योजना चलाई गई थी दो हज़ार चार में, ये योजना चलाई गई थी आपके मनमोहन सिंह की सरकार में, ठीक है, कांग्रेस के द्वारा योजना लाई गई थी। चलिए देखते हैं इसमें सातवां क्वेश्चन क्या कहता है, भारत में माल परिवहन के लिए माध्यम का सबसे ज्यादा उपयोग किया जाता है किसका? यानी कि अगर माल ढोना है तो हम किसका प्रयोग करते हैं भारत में सबसे अधिक? रेल का प्रयोग करते हैं, बस का प्रयोग करते हैं, या हम एरोप्लेन का प्रयोग करते हैं, या हम शिप का प्रयोग करते हैं, यानी कि शिप जो है पानी की जहाजों का प्रयोग करते हैं। देखिए रेलवे, रेलवे का क्वेश्चन जाहिर सी बात है रेलवे की ही बात तो करेंगे हम यहाँ पे, यहाँ पे रेलवे की ही बात आएगी और तो किसी की बात आनी नहीं है, क्योंकि भाई ये क्वेश्चंस क्या है, रेलवे का है ना, तो रेलवे की जानकारी ही इसमें दी जाएगी। आपको पता है यहाँ पे किसी ने अगर गलती से भी अगर कह दिया कि रोड यानी कि रोड की ट्रेन या एरो, एरोप्लेन की बात कर दी तो समझ लीजिए आपकी मेरी फिर ना कट्टी हो जाएगी, ठीक है। चलो देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। यहाँ पे एट नंबर क्वेश्चन कह रहा है भारतीय रेल कितने क्षेत्र जोनों में बांटी गई है? अभी मैंने आपको पढ़ाया जस्ट अभी नाउ, ठीक है, सत्रह जोनों में बांटी गई है, बिल्कुल सही है भाई, बिल्कुल। यहां पे तो कोई गलती होने की संभावना ही नहीं सकती, किसी की गलतियां अगर हो रही हैं तो उससे बड़ा मूर्ख दुनिया में कोई नहीं होगा। अरे ये फन विद राज जी क्या कह रहे हैं, इक्कीस जोनों में है, are you sure आप सही हो? आंसर क्या कर रहे हो? यहां पे देखिए, यहां पे कुलदीप सोलह कह रहे हैं, अभी कुलदीप जी मैंने अभी जस्ट थोड़ी देर पहले आपको पढ़ाया है, ठीक है।
ऐसी गलती मत करिए कि सोलह और इक्कीस जो आंसर आ रहे हैं ये नहीं आ रहे हैं। आप लोग कभी कभी मुझे लगता है ना कि अपने नाम को लेने के लिए आप लोग गलतियां करते हो, क्योंकि आपको ये क्वेश्चंस बहुत ईजी है। अगर ये क्वेश्चंस आप गलत कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आपकी कि सर जी अगर मैं गलती करूंगा सर मेरा नाम लेंगे, ऐसा नहीं है, ठीक है। आप गलतियां मत करिए, मैं आपका नाम ले लूंगा, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। यहाँ पे एक क्वेश्चन आपका है, फिर से देखते हैं क्वेश्चन आपका। हाँ ये देखिए क्वेश्चन वापस करते हैं, जो चलते हैं फिर से। देखिए यहाँ पे आपका, हाँ आठवें क्वेश्चन हो गया, नौवें क्वेश्चन चलते हैं। चलिए नौवें नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे नौवां नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, तीन फरवरी उन्नीस सौ पच्चीस को भारत में पहली बिजली ट्रेन चलाई गई थी, यह सेवा किसके बीच चली थी? पहली विद्युत ट्रेन जो है उन्नीस सौ पच्चीस में चलाई गई थी। डेट आपको यहां पे मिल गई, यानी क्वेश्चंस में एक नया क्वेश्चन क्या मिल गया, तीन फरवरी को चलाई गई थी, ठीक है। चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस होता है, उसके एक दिन पहले भारत में, में क्या चली थी, बिजली की ट्रेन चली थी। याद करने का सबसे बेस्ट तरीका, ठीक है, दिवस भी याद, ट्रेन भी याद, ठीक है। अब हमें बताना है कि ये ट्रेन किसके बीच चलाई गई थी, आंसर प्लीज करें, किसके बीच चलाई गई थी ये ट्रेन, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया थोड़ी से, बंबई से कुर्ला के बीच। जी बिल्कुल सही आंसर है, बंबई बी टी टू कुर्ला, ठीक है। बॉम्बे बी टी यानी कि अजीत जी ने यहाँ पे आंसर दिया है सर, बंबई से कुर्ला तक चलाई गई थी, बॉम्बे बी टी से लेके कुर्ला तक ट्रेन चलाई गई थी, ये राइट आंसर आपका रहा, ठीक है। यानी कि नाइनटीन ट्वेंटी फाइव में चलाई गई थी ये ट्रेन, ठीक है। और अच्छी बात आपको बता दें, देखिए ध्यान से कितने अच्छे तरीके से आप याद कर सकते हो कि विश्व में जो पहली ट्रेन चली थी वो अठारह सौ पच्चीस में चलाई गई थी, ठीक है। मुंबई से ओ क्या नाम, मैनचेस्टर से लिवरपूल तक चलाई गई थी। इंग्लैंड में जो ट्रेन चली थी, बिजली की ट्रेन नहीं, बिजली या विद्युत की बात नहीं, इलेक्ट्रिक की बात नहीं कर रहा हूं यहाँ पे, यहाँ पे मैं कोयला इंजन की गाड़ी की बात कर रहा हूं, ठीक है, भाप के इंजन की बात कर रहा हूं, मैं स्टीम इंजन की बात कर रहा हूं यहाँ पे। तो ये विश्व की पहली ट्रेन है, अठारह सौ तिरेपन में इंडिया में ट्रेन चलाई गई थी और जस्ट इसी के सौ साल बाद उन्नीस सौ पच्चीस में इंडिया में चलाई जा रही है, क्या है, इलेक्ट्रिक ट्रेन। ओके चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, डीजल लोकोमोटिव वर्कशॉप की स्थापना कब हुई थी? डीजल मोटोलोकिव जो है वर्कशॉप की स्थापना कब हुई थी, आपको ईयर बताना यहाँ पे है, थोड़ी सी यहाँ पे कंफ्यूजिंग है, आपको बताओ भाई आपका ईयर कब है ये। नाइनटीन सिक्सटी वन, यहाँ पे जितेंद्र सिंह कह रहे हैं sir nineteen sixty one. Jitendra sir आपका थोड़ा सा बस थोड़ी सी कमियां, थोड़ी सी गलती रह गई है, आप बिल्कुल आसपास पहुंच चुके हो लेकिन थोड़ी सी गलती है। नाइनटीन सिक्सटी फोर में बनाई गई थी ये, आपका इकसठ नहीं है। जो लोकोमोटिव वर्कशॉप की स्थापना की जो है ये इकसठ में बात चली थी, लेकिन स्थापना कब हुई कहा गया है तो वो नाइनटीन सिक्सटी फोर में होगी, ठीक है। इसका बनारसी है, बना, बनारस है, फिर कोयम्बूर है, कई जगह पे इसके देखिए लोकोमोटिव बनते हैं ना हमारे, अब तो कई जगह हुए, पहले भारत में एक ही बनता था, अब तो कई जगह पे चेंजेस कर दिए गए इसको, क्लियर है। तो ये देखिए यहाँ पे आंसर आया भी है नाइनटीन सिक्सटी फोर। संतोष कुमार कह रहे हैं सर नाइनटीन सिक्सटी फोर में है बनारसी, यहाँ पे बनारस देखिए दे भी रहे हैं आपका, ठीक है। चलिए यानी कि अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है भारत में पहली रेल मुंबई और ठाणे के बीच में कितने किलोमीटर की चलाई गई थी? बहुत इजी क्वेश्चन है, बिल्कुल जिसे कहते हैं हलवा क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है। आंसर प्लीज जल्दी करें भाई यहाँ पे।
चौंतीस किलोमीटर। देखिए यहाँ पे आंसर आ चुका है, चंद्र चंदन कुमार यहाँ पे कह रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, कि सर जी यहाँ पे चौंतीस किलोमीटर चलाई गई थी यहाँ पे, बिल्कुल सही है आंसर। ये बहुत लॉजिक यानी नॉर्मल क्वेश्चन था, इसमें I hope किसी की गलतियां नहीं हुई होंगी, ठीक है। ये देखिए नाइनटीन एटीन फिफ्टी थ्री में चलाई गई थी, यहाँ पे लिख के दिया रहा सुमित कुमार कह रहे हैं सर ये तक की बात है, हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। देखिए छह किलोमीटर कौन लिख के दे रहा है भाई यहाँ पे, छह किलोमीटर। ये पागल पलवन ने आंसर मत दीजिए आप लोग, ठीक है, प्लीज, ठीक है। यहाँ पे बिल्कुल सीरियस पढ़ाई अगर बात चल रही है, ऐसे बिल्कुल मजाक मत करिए। अगर पढ़ने का मन ना हो तो आप बिल्कुल जा सकते हो, लेकिन यहाँ पे करना क्या है कि ऐसे हरकतें मत करिए कि ये बिल्कुल क्वेश्चंस कोई मतलब सर पैर ही नहीं है। तैयारी करने में अगर तैयारी करने लड़के को अगर ये नहीं पता है तो वो तैयारी करना छोड़ सकता है, बंद कर दे, कुछ और कर ले भाई, बिजनेस कर ले कुछ वो, ठीक है। यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन हम बात करते हैं, तो यहाँ पे भारत में प्रथम रेल कब चली थी? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, अठारह सौ तिरेपन में चली थी, ये भी बिल्कुल सोलह अप्रैल, ये राइट आंसर रहा। यानी कि अगर हम बात करते हैं सोलह अप्रैल आपको बिल्कुल ये देना होता है, अठारह सौ तिरेपन सबको पता है, लेकिन सोलह अप्रैल लिख दिया आपने तो आप सबसे भीड़ से अलग हो गए, क्योंकि आपको वो डिटेल पता हो गई कि सोलह अप्रैल को चलाई गई थी मुंबई से थाने के बीच चौंतीस किलोमीटर की यात्रा चलाई गई थी। अब मेरा प्रश्न आप सभी से है, इनसे हट करके क्वेश्चन है पी पी टी से, ये पहली जो ट्रेन चलाई गई थी मुंबई से थाने तक चलाई गई थी, तो मुंबई के किस प्लेटफॉर्म से चलाई गई थी? यानी कि भारत में सबसे प्राचीनतम प्लेटफॉर्म का नाम बताएं हमें आप, सबसे पुराना प्लेटफॉर्म भारत में कौन सा है? बाईस किलोमीटर यहां पे देखिए कह रहे हैं, यहां पे सिद्धार्थ जी कह रहे हैं यहां पे सर बाईस किलोमीटर, सोलह अप्रैल को चौंतीस किलोमीटर ट्रेन चलाई गई थी, लेकिन किस प्लेटफॉर्म से चलाई गई थी बताएं भाई मुझे। थाने, थाने तो ठीक है, लेकिन कौन सी शुरुआत कहां थी? सी एस टी। अतुल साहब सी एस टी का फुल फॉर्म मुझे बताएंगे प्लीज। सी एस टी का फुल फॉर्म अभी, ये अभी का नाम है सी एस टी, यानी कि छत्रपति शिवाजी टर्मिनल अभी का नाम है, मुझे इसका नाम उस समय चाहिए, ठीक है, उस समय नाम बताइए क्या था इसका। छत्रपति शिवाजी टर्मिनल आपने आंसर दिया, बिल्कुल सही है, लेकिन मुझे इसका प्राचीन नाम चाहिए। छत्रपति शिवाजी टर्मिनल भारत का सबसे प्राचीनतम प्लेटफॉर्म है, लेकिन इसका प्राचीन नाम आप हमें बताओ, ठीक है। अगर मैं बात करता हूं इसका प्राचीनतम नाम, कोई देना चाहेगा आंसर? फास्ट कोई आंसर देना चाहेगा? प्राचीनतम नाम नहीं पता सर। सी एस टी का प्राचीनतम नाम है आपका बोरी बंदर। क्या नाम है? बोरी बंदर। नोट कर लीजिए कहीं इसे, बोरी बंदर, ये सी एस टी का प्राचीन नाम है, छत्रपति शिवाजी का प्राचीन नाम है बोरी बंदर। इसे शॉर्ट में इस शहर को बोरीबली कहते हैं, आपको याद होगा बंबई में बोरीबली बहुत फेमस है, बहुत मशहूर है। तो बोरी बंदर इसका प्राचीन नाम था, जिसका नाम रखा गया बाद में सी एस टी छत्रपति शिवाजी टर्मिनल। अगर वो ऑप्शन में आपको बोरीबली नहीं, बोरी बंदर देता है और सी एस टी ऑप्शन नहीं मिलता आपका, तो सबसे पुराना स्टेशन कौन हुआ आपका? बोरी बंदर। यानी कि आपको सी एस टी तो पता था, लेकिन अगर ये ना पता होता तो एक आसान क्वेश्चन आपका इजी क्वेश्चन आपके एक नंबर को ले डूबता। ठीक है, तो इसका भी हमें ध्यान रखेंगे कि हमें कैसे आंसर देना है और हमें सीखना होगा। ठीक है, चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन क्या कहता है। हाँ, यहाँ पे देखिए आ चुका है थर्टीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है भारतीय रेल का सबसे लंबा रेल भारतीय रेलवे का सबसे लंबा यात्रा डिब्रूगढ़ कन्याकुमारी के बीच में विवेक सागर एक्सप्रेस कितने किलोमीटर की है? बहुत टफ क्वेश्चन है, कितने किलोमीटर की बता सकते हैं आप मुझे कि ये जो कन्याकुमारी से डिब्रूगढ़ जो ट्रेन जाती है विवेक सागर एक्सप्रेस इसका नाम है, ये बुधवार को कन्याकुमारी से चलती है और डिब्रूगढ़ यानी कि तीन दिन की दूरी तक के पहुंचती है। ठीक है, तो आप बुधवार को चलिए तो तीन दिन की दूरी करती है, फिर सैटरडे को वहां से रन टर्न होती है होती है और ये ट्यूसडे हाँ ट्यूसडे को आपकी यानी कि फिर से वापस चली आती है। इसकी लंबाई कितनी है, मुझे इसकी लंबाई यानी कि कितनी दूरी तय करती है। यहाँ पे देखिए कुछ लोग आंसर आ गए हैं बिल्कुल सही। विकास कुमार भी कह रहे हैं चार हजार दो सौ छियालीस किलोमीटर छियासी किलोमीटर। शकील अहमद भी कह रहे हैं चार हजार दो सौ छियासी किलोमीटर, बिल्कुल सही है। जिन्होंने ये आंसर दिया है यहाँ पे वो बिल्कुल सही आंसर है। ये आंकड़ा बिल्कुल याद रखिएगा, ये भारत की सबसे लंबी दूरी तय करने वाली ट्रेन है चार हजार। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कितना देखिए आपका चार हजार दो सौ नहीं है, चार हजार दो सौ छियासी यहाँ पे जो आंसर दिया गया बिल्कुल सही आंसर है चार हजार दो सौ छियासी किलोमीटर। क्लियर। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। यहाँ पे चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि वृंदावन एक्सप्रेस किन स्थानों के मध्य चलाई जाती है? Answer please. Vrindavan जो एक्सप्रेस है आपकी किन स्थानों के मध्य चलाई जाती है? Answer please. Vrindavan, option दो में क्या? ऑप्शन दो चलेगा? मथुरा और आगरा के बीच में चलाई जाती है, या अगर हम बात करते हैं ये चेन्नई बैंगलोर के बीच चलाई जाती है, या अगर हम बात करते हैं मथुरा और जयपुर के बीच चलाई जाती है, या अगर लास्ट ऑप्शन की बात करते हैं तो ये तमिलनाडु और मध्य प्रदेश के बीच में चलाई जाती है। आंसर प्लीज जल्दी करें। देखिए मैंने आपको ऑप्शन दे दिया है, ऑप्शन चेन्नई और बेंगलुरु के बीच में चलाई जाती है। मोहम्मद शकील अहमद कह रहे हैं सर बिल्कुल सही है। यहाँ पे संतोष कुमार के आंसर भी सही आए हैं। मुंबई और किसके बीच चलाई गई थी? चेन्नई के बीच में चलाई गई थी ये ट्रेन, इसका नाम है वृंदावन एक्सप्रेस। ठीक है, अक्सर वृंदावन का नाम आते ही आप भागोगे किधर? मथुरा की ओर भागोगे, यानी कि यूपी की ओर आप जो है रुख करोगे। लेकिन यूपी में नहीं चलाई गई थी ये ट्रेन, ये चलाई गई है कहां पे? चेन्नई और बैंगलोर। चेन्नई यानी कि तमिलनाडु की भी राजधानी है और बैंगलोर यानी कर्नाटक की राजधानी है, तो दोनों के बीच यानी कह सकते हो कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में ट्रेन चलाई गई थी। यानी कि किसके लिए अगर हम बात करते हैं तो जो नदी जल विवाद अगर बात करें तो कावेरी जल विवाद भी इन दोनों राज्यों के बीच में है और यहाँ पे एक वृंदावन एक्सप्रेस भी इन दोनों के बीच में आ गई। ठीक है, कॉमन क्वेश्चन हो गया ये। देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। यहाँ पे फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है पूर्वी रेलवे के बंटवारे के बाद हाजीपुर के आंचलिक मुख्यालय का नाम क्या है? पूर्वी जब मुख्यालय बंटवारा हुआ तो हाजीपुर का जो नाम है वो क्या है, बताएं मुझे इसका आंसर। यानी कि हाजीपुर कौन सा मुख्यालय नाम है इसका? हाजीपुर। हाजीपुर मैंने अभी आपको पढ़ाया, अभी बताया थोड़ी देर पहले।
बताइए हाजीपुर किस जोन में आएगा? याद है कुछ मैप आपको? ईस्ट में बना था, फिर यहां पे सेंट्रल था और बीच में आपका था हाजीपुर, याद आ रहा है आपको? यानी कि क्या है हाजीपुर? अगर हम बात करें हाजीपुर की, देखिए किसी के आंसर अभी नहीं आए। हाँ, यहाँ पे आंसर अजीत वर्मा के आ चुके हैं। ईस्टर्न सेंट्रल रेलवे है, ईस्ट सेंट्रल रेलवे, बिल्कुल अजीत जी आपका आंसर बिल्कुल सही है। यहाँ पे बात करें तो पूर्व मध्य रेलवे आपका कौन है? हाजीपुर है, करेक्ट आंसर भाई। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। यहाँ पे पूर्वी रेलवे के बंटवारे के बाद हाजीपुर, ये तो आपका क्वेश्चन हो चुका है। सोलह नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक उपक्रम कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक उपक्रम कौन सा है? आपको आंसर यहां पे देना है। क्या है भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक उपक्रम? सबसे बड़ी भारत की जो व्यवस्था है वो कौन सी है? भाई साहब रेलवे ही भारत की सबसे बड़ी व्यवस्था है, रेलवे से बड़ा कोई व्यवस्था भारत में नहीं है। रेलवे में जितने एम्प्लॉय हैं उससे ज्यादा व्यवस्था किसी एम्प्लॉय को इसमें देश में नहीं है। रेलवे में जितनी जो व्यवस्था रेलवे में है वो किसी में नहीं है। रेलवे भारत का एक रेवेन्यू, एक राजस्व का सबसे बड़ा साधन है। अगर हम बात करें तो रेलवे भारत की बैकबोन कही जाती है, रीढ़ की हड्डी कही जाती है। अंग्रेजों के समय में अंग्रेजों ने अंग्रेज इसी के भरोसे, इसी के ऊपर डिपेंड होकर के उन्होंने बहुत, यानी कि अगर हम बात करते हैं पूरे यानी कि एक सौ नब्बे साल राज करने में सबसे बड़ा योगदान रहा है, सौ साल तो सिर्फ रेलवे का रहा है। ठीक है, चलिए यहां पे देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। सत्रह नंबर क्वेश्चन आ चुका है, कोलकाता में भूमिगत रेल मार्ग दमदम से टालीगंज। देखिए यहां पे एक क्वेश्चन मिला आपको, कोलकाता में जो पहली मेट्रो चलाई गई थी दमदम से टालीगंज तक चलाई गई थी, इसकी लंबाई कितनी थी? सोचिए, आपको ये पूछा जा रहा है कि लंबाई कितनी थी आपको, और कहां से दमदम से टालीगंज चली थी, यानी कि पहली मेट्रो कितने किलोमीटर की दूरी तय की थी। क्वेश्चन ये हुआ आपका। Answer please. Nineteen eighty five answer है यहां पे आ रहा है। मुझे ट्रेन का नाम नहीं चाहिए, ईयर नहीं चाहिए, यहां पे मुझे सिर्फ इतना बता दीजिए कितने किलोमीटर चलाई गई थी। शकील अहमद के आंसर फिर आ गए हैं सही कि सर सोलह पॉइंट फोर फाइव, यानी कि बात करते हैं सोलह किलोमीटर और पैंतालीस मीटर की दूरी तय करने वाली ट्रेन चलाई गई थी। यानी कि अगर मैं बात करता हूं, दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे मेरा है, ये बताइए का कि भारत में पहली भूमिगत जो ट्रेन है यानी कि मेट्रो की व्यवस्था कब चलाई गई थी, किस वर्ष चलाई गई थी, मुझे ईयर बताइए, आंसर ईयर दीजिएगा किस वर्ष, प्लीज आंसर प्लीज करिए जल्दी, आंसर प्लीज। किसी के आंसर नहीं आया अभी, नहीं आया आंसर। या देखिए नाइनटीन एटी फोर यहाँ पे आंसर आया, शकील अहमद फिर कह रहे हैं बिल्कुल सही आंसर है। यानी कि अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे ध्यान समझ लीजिए, ध्यान से देखिएगा, बहुत अच्छी चीज है। यहाँ पे चौबीस अक्टूबर की बात करते हैं वो दिन, और उन्नीस सौ चौरासी इंदिरा गांधी जी ने इसकी इसका उद्घाटन किया था, यानी कि गई वो और यहाँ पे ट्रेन का उद्घाटन किया, पहली भूमिगत ट्रेन चलाई, झंडी दिखाई उन्होंने। और कितने अच्छी दुखद अगर हम बात कहें या एक अच्छा जीके बना सकते हैं आप इसको कह करके, हालांकि दुखद बात है लेकिन आप एक अच्छा जीके तैयार कर सकते हो। यानी कि भारत में पहली ट्रेन चली, उसके ठीक अगर हम बात करते हैं छह दिन बाद, अगर हम छह जोड़ देते हैं छह दिन बाद यानी इकतीस तारीख, इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को इंदिरा गांधी को मार दिया गया, उनकी हत्या कर दी गई सतवंत सिंह और बेअंत सिंह के द्वारा। तो यहां पे आप देख रहे हो कि आपको क्या लग रहा है कि आपको यहां पे एक चीज समझ में आ गई, या तो ये याद हो या तो ये याद हो, आप दोनों में से अगर कोई एक याद होगा तो आप निकाल ले जाओगे। अगर मुझे ये याद है तो मुझे पता है इंदिरा गांधी के मरने से छह दिन पहले भारत में मेट्रो ट्रेन चला दी गई थी, क्योंकि वो उद्घाटन समारोह में गई थी, ये हमको पता है और हम इसके आंसर को क्लियर कर लेंगे, ठीक है ना भाई। यहां पे दिमाग बिल्कुल ठीक ठाक रखे। तीन फरवरी जिन्होंने आंसर दिया है वो भूल रहे हैं कि ये आपकी रेल ट्रे, ट्रेन चलाई गई थी, विद्युत ट्रेन, इलेक्ट्रिक ट्रेन की बात चल रही, तीन फरवरी इसका आंसर नहीं है गाइस। चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। यहाँ पे देखिए ध्यान से, अट्ठारह देशों की सबसे लंबी दूरी, अठारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि देशों की सबसे लंबी, देश में जो सबसे लंबी दूरी तय करने वाली जो रेल मार्ग है कितने किलोमीटर तय करती है। I hope ये क्वेश्चन अभी थोड़ी देर बनाने की बात करते हैं। देश की सबसे लंबी दूरी तय करने यानी कि रेलगाड़ी की जो लंबाई है वो कौन है, सबसे लंबी दूरी तय करने वाली ट्रेन की लंबाई यहाँ पे फिर से पूछी जा रही है। यानी कि अगर हम बात करें क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा हुआ यहाँ पे है। देश की सबसे लंबी दूरी के रेल मार्ग की लंबाई कितनी है, ठीक है, लंबी दूरी। अभी अभी थोड़ी देर पहले विवेक सागर एक्सप्रेस आपने आंसर दिया चार हजार दो सौ छियासी, उसी को घुमा करके पूछा जा रहा है भाई साहब मेरे कि कुछ नहीं करना है, चार हजार दो सौ छियासी किलोमीटर ट्रेन सबसे लंबी अब तक दूरी तय करने वाली है। ये प्लेटफॉर्म, ये पटरियां है, आपको इसका आंसर बिल्कुल घुमा हुआ प्रश्न। देखिए कई लोग आंसर कुछ और देने लगे थे, अब देखिए सबके आंसर आ रहे हैं, फिर से वही आंसर दिए जा रहे हैं। थोड़ा सा दिमाग ठिकाने यानी कि होश हवास में कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे उन्नीस नंबर क्वेश्चन क्या रहा है यहाँ पे, भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? रेलवे बोर्ड, अभी थोड़ी देर पहले हमने इस क्वेश्चन किया था। रेलवे बोर्ड अगर हम बात करते हैं, बताएं भाई रेलवे बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पांच, ठीक है, अब आंसर सही है उन्नीस सौ पांच। अभी थोड़ी देर पहले की देखिए कुछ क्वेश्चंस जैसे यार इसमें आ गई ये मिस्टेक है, यानी यहाँ पे क्वेश्चन अगर आ गया रिपीटेड। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, यानी कि अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। बीस नंबर क्वेश्चन देखिए, भारत में पहली रेल कहां चली थी? भारत में पहली रेल कहां चली थी? आपको यहां नहीं बताना कहां से कहां तक, आपको शहर का नाम नहीं बताना है, आपको राज्य का नाम बताना है। यहां पे पहली रेल किस राज्य में चली थी आपको यह बताना है।
आंसर क्वेश्चन समझ लीजिए, भारत की पहली रेल किस राज्य में चलाई गई थी, कहां चलाई गई थी, नहीं आपको किस राज्य में चलाई गई ये आपको बताना है। यहाँ पे बंबई राज्य नहीं है भाई, यहाँ पे आंसर राज्य देना है, क्वेश्चन राज्य के अकॉर्डिंग होगा। यहाँ पे देखिए महाराष्ट्र आंसर आ गया। ये है स्मार्ट तरीका, यानी कि क्वेश्चंस बार बार रिपीटेड अगर कर रहा है वो तो ऑप्शंस यहाँ पे देखिए वन लाइनर फैक्ट है ये। वन लाइनर फैक्ट में क्या होता है कि ऑप्शन अगर वो दे दिया आपके अकॉर्डिंग तो ऑप्शन देगा नहीं वो, अगर उसने महाराष्ट्र दे दिया, ठीक है, और दे दिया आपका राजस्थान, गुजरात, सौराष्ट्र दे दिया, तो आप क्या करोगे सोचो। यहाँ पे जैसे महाराष्ट्र आपने कहा सर महाराष्ट्र होगा, ठीक है, तो महाराष्ट्र जैसे अभी का आंसर तो बिल्कुल सही है, लेकिन मैं अगर इस क्वेश्चन को थोड़ा टफ बनाऊं, देखिए ध्यान से समझिएगा कैसे इसमें आप अच्छा कर सकते हो, ठीक है। मैंने एक एक क्वेश्चन ऑप्शन लिखा सौराष्ट्र लिख दिया, ठीक है, ध्यान से देखना सौराष्ट्र, फिर यहां पे लिख लिया, यहां पे हमने लिखा महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, यहां पे लिखा राजस्थान, ठीक है, राजस्थान लिख लिया, और यहां पे लिख लिया गुजरात। अब मुझे आंसर दो भाई, भारत में पहली ट्रेन चलाई गई थी, आंसर प्लीज। भारत में पहली ट्रेन चलाई गई थी, आप मेरी आवाज सुन रहे हैं तो प्लीज आंसर जल्दी करिए। भारत में पहली ट्रेन अगर चलाई गई थी, अगर मैं बात करूं, देखिए सौराष्ट्र यहां पे आंसर आ रहा है, ठीक है, ठीक है मोनिशा बिल्कुल सही आंसर दे रहे हो आप कि आपने कहा सौराष्ट्र, बिल्कुल सटीक आंसर और सही आंसर, महाराष्ट्र नहीं। आप अगर जरा सा गौर करो, ट्रेन भारत में कब चली है? ट्रेन चली है अठारह सौ तिरेपन में ट्रेन चली, आपको पता है, ठीक है। अच्छा ये बताओ कि महाराष्ट्र और जो है महाराष्ट्र और ये यानी कि सौराष्ट्र बात करते हैं, गुजरात और महाराष्ट्र, ये दो प्रदेश मिलकर के बनते थे सौराष्ट्र, ठीक है, और ये दोनों अलग हुए हैं नाइनटीन सिक्सटी में अलग हुए हैं। इससे पहले दोनों का नाम क्या था? सौराष्ट्र। तो यहां पे सौराष्ट्र बिल्कुल सही है, ठीक है, समझ रहे हैं आप। यहाँ पे आयुष राज आप समझ रहे हो इस क्वेश्चन को, आप क्या कहना चाहता हूं मैं कि मैं आपसे ये कह रहा हूं कि भैया ये अलग अलग कर दिया गया तो सौराष्ट्र आपका आंसर होगा। वन लाइनर फैक्ट में आप ऐसा नहीं है कि आपने जो पढ़ लिया वही आंसर इसका होगा, ध्यान रखिएगा। मैंने आपसे कहा ना कि जो वन लाइनर जीके होता है वो सबसे खतरनाक जीके होता है भाई। अगर मैं जीके के हिसाब से मैं आपको बताऊं, यानी कि आपके ट्रिकी गुरु के माध्यम से अगर मैं इस बात को कह रहा हूं तो इस बात को सीरियसली लीजिए कि अगर जीके के अकॉर्डिंग अगर वन लाइनर बुक पढ़ रहे हैं आप तो सबसे ज्यादा नुकसानदायक वन लाइनर बुक होती है। वन लाइनर बुक में क्या होता है कि आपको क्वेश्चन के सामने आंसर, अगर मैं आपसे बात करता हूं ध्यान से, मैंने आपको फिर कहा था कल एक क्वेश्चन मैंने पूछा था आपसे कि अगर ऑप्शन जो दिए हो तो ऑप्शन के अंदर ऑप्शन बढ़ा सकते हैं आप, डीप में जा सकते हैं आप, लेकिन अगर एक बात सीधे कह दी गई वन लाइनर में खत्म, आगे कुछ कहना ही नहीं है। किसी परीक्षा में उन्होंने दिया आंसर और वो आंसर लिख दिया गया है तो वो मान्य है, बस ये है वन लाइनर। इसीलिए वन लाइनर से थोड़ा बचिए, ठीक है।
चलिए यहाँ पे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा। यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, सोन नदी पर बना देश का सबसे लंबा रेल पुल कौन सा है? सोन नदी पर बना देश का सबसे लंबा रेल पुल का नाम बताएं कौन सा है भाई? आंसर प्लीज करें, आंसर प्लीज करिए। यहां पे इंडियन रेलवे पुल है। अरे भाई इंडिया में बना है तो यहाँ इंदिरा, अच्छा इंदिरा रेलवे नहीं, इंदिरा नेहरू सेतु, अच्छा ठीक है। यहाँ पे ध्यान से सोच समझ करके उत्तर दीजिए। नेहरू सेतु, देखिए अल्पना जी का आंसर आया है सर नेहरू, यहाँ पे आलोक वर्मा का भी आंसर नेहरू आया है, बिल्कुल राइट आंसर है। देखो एक तरीका करते हैं, स्मार्टनेस तरीका। नेहरू जी क्या थे? लंबे थे ना, थोड़ा लंबे थे वो, बहुत थोड़े लंबे थे, तो नेहरू जी अगर लंबे थे तो लंबा पुल, ठीक है। गांधी जी क्या थे? एज में बड़े थे वो, गांधी जी एज में क्या थे? नेहरू जी से बड़े थे, तो गांधी पुल जो होगा सबसे बड़ा पुल होगा, ठीक है। सबसे लंबा पुल, नेहरू जी लंबे तो लंबा, ठीक है, गांधी जी बड़े तो बड़ा पुल, ठीक। याद करने का बेस्ट आसान तरीका यही है कि आप बिल्कुल ये मत सोचो दुनिया क्या सोचेगी, ठीक है। जीके पढ़ने के लिए आपको पागलपन आपके अंदर आना पड़ेगा, लाना पड़ेगा, ठीक है। जो सोचती है सोचनी दुनिया, ठीक है। आप सिलेक्शन पा जाओगे तो यही दुनिया कहेगी कि भैया लड़का बहुत पढ़ता था, लेकिन सिलेक्शन अगर आप नहीं पाओगे मेरे दोस्त तो आप लाख पढ़ते हो, चार घंटे, छह घंटे, दस घंटे, घर वाले बाहर वाले यही कहेंगे सिर्फ किताब खोलकर बैठा रहता था ये, पढ़ता नहीं था ना लायक, इसका दिमाग कहीं और रहता था, ठीक है। तो इस चीज को समझिए, दुनिया जो सोचे सोचने दो, ठीक है। हमें सिलेक्शन लेना है, हमें अपने आप को यानी कि दिखाना है कि भाई हमें सरकारी नौकरी ले सकता हूं, ये अंदर मेरे अंदर ये कैपेबिलिटी है तो है, ठीक है। इसके लिए करोगे क्या आप? जो सोचे सोचने दो, बिंदास होकर के अपनी पढ़ाई अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। अच्छा देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है यहाँ पे, भारत में प्रथम क्रांति रेल कहां चली थी? क्रांति रेल, सपत क्रांति, संपन्न क्रांति, ठीक है। कौन सी क्रांति रेल भारत में पहले चलाई गई थी, कहां चलाई गई थी? आपको आंसर देना है, आंसर प्लीज जल्दी करें। पहली क्रांति ट्रेन कहां से कहां चली? बेंगलुरु, बिल्कुल सही आंसर आया है, लेकिन थोड़ी सी गलती कर दी है आप स्वप्निल आलोक जी। यहां पे क्या है, दिल्ली से बेंगलुरु पहली क्रांति ट्रेन चलाई गई थी, ठीक है। पहली क्रांतिकारी <laughs> ट्रेन नहीं, यहाँ पे क्रांति ट्रेन, ठीक है, वो दिल्ली से बेंगलोर तक। क्रांतिकारी मत समझना, क्योंकि अंग्रेजों की पूंजी है, कैसे चला लोगे आप क्रांतिकारी? क्या क्रांतिकारी भर के जाएंगे उस ट्रेन में, ऐसा कुछ सोच रहे हो? नहीं, क्रांति ट्रेन यानी क्रांतिकारी यानी क्रांति के नाम से ट्रेन जो चली थी वो आपकी कहां चली? दिल्ली से कहां तक? आपकी यहां पे बेंगलुरु तक चलाई गई थी। क्लियर है? चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, कुल केंद्र, यहां पे कुल केंद्रीय कर्मचारी का कितना परसेंट भाग रेलवे में कार्यरत हैं, यानी कि केंद्र सरकार में जो जितने कर्मचारी हैं उसका कुल कितना परसेंट रेलवे में, केंद्र में जो सेंट्रल में है, रेलवे की बात नहीं चल रही है, पूरे देश में जो केंद्र सरकार परीक्षा कराती है उसके जितने एम्प्लॉय हैं उसमें कितना परसेंट एम्प्लॉय रेलवे में है, आपको आंसर देना है। ठीक है, यहां पे प्लीज आंसर करिए। अच्छा, बाईस नंबर क्वेश्चन छूट गया आप कह रहे हो, ठीक है, बाईस नंबर क्वेश्चन मैं अभी फिर से पढ़ता हूं। यहां पे पहले मुझको ऐसा चौबीस नंबर क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए। यहां पे चौबीस नंबर क्वेश्चन का आंसर बताएं भाई, कितना होगा इसका आंसर, जल्दी बताइए फटाफट। यहां पे राइट आंसर की बात करते हैं, बिल्कुल सही आंसर सोच समझ करके दीजिएगा, काफी लोग दे रहे हैं। यहां पे बयालीस परसेंट है, सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट आप आंसर दिया जा रहा है। ठीक है, चलिए यहां पे अगर हम बात करते हैं कितने परसेंट की, तो वो है seventy five percent is the right answer. पूरे केंद्र सरकार की जितनी वैकेंसी हैं अगर हम बात करते हैं उसका मिला लें तो सेवेंटी फाइव परसेंट सिर्फ रेलवे अपने आप में आपको नौकरी देता है, फोर्थ क्लास से लेकर के फर्स्ट क्लास तक। ठीक है, अच्छा अब आते हैं बाईस नंबर क्वेश्चन छूट गया था मुझसे, सॉरी गाइस, बाईस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। व्हील एंड स्टील प्लांट, यहाँ पे व्हील एंड एक्सल प्लांट आपका स्थित है, कहां स्थित है? व्हील एंड जो है एक्सल प्लांट आपका कहां स्थापित किया गया है, आपको ये क्वेश्चंस का आंसर देना है, बताएं भाई। बेंगलुरु आंसर देखिए, अच्छा अच्छा आपने बेंगलुरु इसी का आंसर दिया था, अच्छा आप लोगों ने क्वेश्चंस पहले पढ़ लिया था और मैंने उस टाइम पूछा तो आपने बेंगलुरु आंसर दिया, चलिए कोई बात नहीं, राइट आंसर यहाँ पे बेंगलुरु है, Bengaluru is the right answer किसका है? व्हील एंड एक्सल प्लांट आपका स्थापित जो किया गया था वो बेंगलुरु में किया गया था। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। यहां पे हम बात करते हैं पच्चीस नंबर क्वेश्चन चलते हैं। पच्चीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? उत्तर रेलवे में सर्वप्रथम पहली रेल बस किस दिन राजस्थान से यहां पे मोड़ता शहर की ओर रोड पे चलाई गई थी, रोड के बीच प्रारंभ हुई थी? ध्यान समझिएगा, उत्तर रेलवे में सर्वप्रथम पहली रेल बस किस दिन राजस्थान के मोड़ता शहर से मोड़ता रोड के बीच में प्रारंभ की गई थी? आपको इसका राइट आंसर देना है। आंसर प्लीज जल्दी करें भाई, बोलिए भाई किस वर्ष चलाई गई थी, प्रारंभ की गई थी, आपको इसका आंसर देना है, फटाफट इसका आंसर दीजिए, आंसर प्लीज करिए। नहीं पता सर, नाइनटीन नाइंटी फोर में चलाई गई थी ये ट्रेन। ठीक है, उत्तर यहां पे ध्यान से, उत्तर रेलवे जो आपका है, कौन सा उत्तर रेलवे, यानी कि दिल्ली एन आर, दिल्ली से जो सर्वप्रथम रेल बस चली थी वो राजस्थान के मोड़ता शहर के बीच ऑन रोड पर जो चलाई गई थी, यानी कि प्लेट जो पटरियां बिछाई गई थी वो जस्ट रोड के साइड साइड, यानी कि जस्ट रोड ऐसे जा रही है और यहाँ पे जो पटरियां होंगी वो भी ऐसे चलेंगी। तो इसके अकॉर्डिंग इन्होंने जो बनाया था, ये पहली ट्रेन ऐसी पहली बार बनाई गई थी नाइनटीन नाइंटी फोर में। क्लियर है, ध्यान रखिएगा ये ट्रेन की बात। चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, छब्बीस नंबर क्वेश्चन सामने आ चुका है। यहाँ पे कोयले से चलने वाला देश का पहला पुराना इंजन कौन सा है? कोयले से चलने वाला देश का पहला पुराना इंजन कौन सा है? देखिए यहाँ पे कुछ लोगों ने आंसर दिया भी, बताए भाई कोयले से चलने वाला पहला पुराना इंजन कौन सा है? आंसर प्लीज जल्दी करें, किसी के आंसर अभी नहीं आए हैं। Answer please. फेरिक्विन बिल्कुल सही आंसर है। प्रमोद कुमार कह रहे हैं फेरिक्विन, बिल्कुल प्रमोद जी बिल्कुल सही आंसर आपका रहा। यहाँ पे सबसे पहले आपका आंसर ही आया है और फेरिक्विन पहला आपका क्या है, आपका इंजन है कोयले से। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, यानी कि सत्ताईस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, भारत एशिया तथा विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है जिसकी लंबाई तेरह एक हजार तीन सौ छाछठ पॉइंट थर्टी थ्री यानी कि हम बात करें तैंतीस किलोमीटर है। ठीक है, one thousand three hundred sixty six point three three ठीक है मीटर, ये लंबाई किसकी है आपको बतानी है। आंसर प्लीज जल्दी कर दीजिएगा, लेट मत करिएगा। बहुत पुराना और बहुत गोरखपुर, देखिए यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे अल्पना शर्मा कह रही हैं कि सर गोरखपुर है। गोरखपुर बिल्कुल हाल ही में अगर हम बात करते हैं तो दो हज़ार पंद्रह में इसको क्या हुआ है, ये विश्व का नंबर वन प्लेटफॉर्म माना गया, बना दिया गया है। इससे पहले खड़गपुर था, खड़गपुर में थोड़ी सी लंबाई कम है बस, और कुछ अंतर नहीं है। अगर हम बात करते हैं तो आपके गोरखपुर प्लेटफॉर्म पे हम बात करते हैं तो कम से कम चौबीस से पच्चीस प्लेटफॉर्म ऑलरेडी हैं और अभी कुछ कार्यरत प्लेटफॉर्म चल रहे हैं जिनको बनाने की बात चल रही है। ओके, तो यहाँ पे हम बात करते हैं, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। यहाँ पे देखिए ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे यानी कि अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है यहाँ पे, विश्व में प्रथम रेल कब चली थी? विश्व की पहली रेल आपको बतानी है कब चलाई गई थी। आंसर प्लीज जल्दी करिए। अठारह सौ पच्चीस, यहाँ पे संतोष कह रहे हैं अठारह सौ पच्चीस, बिल्कुल संतोष जी आपका आंसर बिल्कुल सही है। अठारह सौ पच्चीस में पहला आपका ट्रेन चलाया गया था, कहां से कहां तक? मैनचेस्टर से लिवरपूल तक, मैं आपको बता चुका हूं। ठीक है, उन्नीस सौ चौबीस किसने आंसर दे दिया है? आलोक वर्मा जी, दिमाग आपके सही हैं जो आप ऐसे आंसर दे रहे हो। थोड़ा सा अपने दिमाग पर जोर डालिए और देखिए आपने आंसर गलत दिया है, शायद जल्दीबाजी में ऐसा हो गया हो आपसे। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, उनतीस नंबर क्वेश्चन, पुणे स्थित जो है यहाँ पे इरसेन, यहाँ पे I S O इरसेन I S O nine zero zero one two zero zero, यानी कि हम बात करते हैं से प्रमाणित भारतीय रेल का प्रथम किस तरह से जहां पे जो है संस्थान है। ध्यान समझिएगा, ये क्वेश्चन थोड़ा क्रिटिकल है, काफी उलझाऊ क्वेश्चन है, समझ में आपको पहली बार में नहीं आएगा, क्योंकि ध्यान समझ लीजिए। पुणे स्थित इस यहाँ पे इरेंसन, यहाँ पे इरेंसन एक व्यवस्था है, इरेंसन I S O I S O यानी कि दोनों प्रमाणित करते हैं, एक संस्थान है, ठीक है। Nine zero zero one dash zero यहाँ पे टू डबल जीरो यानी कि टू थाउजेंड की बात करते हैं, से प्रमाणित एक संस्था है। प्रमाणित अगर भारतीय रेल का प्रथम किस तरह का संस्थान है, आपको आंसर यहाँ पे देना है। कैसी व्यवस्था है, ये क्या करता है, आपको यहाँ पे बताना है। चलिए भाई बता दीजिए कैसी व्यवस्था करता है ये, आंसर प्लीज। अगर मैं आपसे बात करता हूं तो इसका आंसर है, क्या आपने नहीं पता? बिल्कुल ठीक है। हाँ, यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो देखिए ध्यान से, यहाँ पे ये एक प्रशिक्षण संस्थान है। क्या है, किस प्रकार की तरह संस्था? ये प्रशिक्षण संस्थान है जो कि प्रमाणित करता है पुणे स्थित जो है ये व्यवस्था, यानी कि पूरी इस टीम का नाम है, ये प्रशिक्षण देता है, जिसे हम कहते हैं अगर आई I T की जो हम कराते हैं, I T I कराते हैं अपने बच्चों को रेलवे में जाने के लिए, जो बाहरी डिग्री देता है, तो ये अंदरूनी डिग्री यानी कि रेलवे के खुद के I T I यानी कि तैयार करने के जो संस्थान है, ये संस्थान है, इसका नाम है प्रशिक्षण संस्थान केंद्र। रेलवे प्रशिक्षण संस्थान केंद्र को ये मान्यता प्राप्त देता है, ठीक है। अगर हम बात करें ध्यान से तीसरे नंबर क्वेश्चन समझिएगा, थर्टी नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, भारतीय रेल बजट का यानी कि भारतीय रेल, रेल बजट को सामान्य बजट से कब अलग किया गया था? भारतीय रेल बजट को सामान्य बजट से कब अलग किया गया था? आंसर प्लीज जल्दी कर दें इसका। उन्नीस सौ चौबीस, आलोक वर्मा ने फटाक से आंसर दिया है सर उन्नीस सौ चौबीस में अलग कर दिया गया था या अठारह सौ चौबीस, क्या है इसका राइट आंसर? रेल बजट को अलग किया गया था उन्नीस सौ चौबीस में। इसकी कहानी कुछ इस प्रकार है, चौबीस पच्चीस बिल्कुल सही आंसर ये रहा विवेक कुमार का, चौबीस पच्चीस। अगर मैं बात करता हूं तो ध्यान समझ लीजिएगा, उन्नीस सौ इक्कीस में क्या हुआ था, पहली बार एक समिति बनाई गई थी, अकवर्थ कमेटी। अकवर्थ एक समिति बनाई गई थी। इस समिति के अकॉर्डिंग क्या हुआ था, यहां पे ये कहा गया कि भाई रेल बजट को अलग किया जाएगा और अलग करने की बात कही गई, लेकिन नाइनटीन ट्वेंटी फोर टू फाइव ये भारत का पहला रेल बजट था जो अलग पेश हुआ था। But now this time India में दोनों फिर से एक साथ पेश किए जा रहे हैं। दो हज़ार सत्रह से रेल बजट और आम बजट एक साथ पेश हो रहे हैं, ये बात का ध्यान रखिएगा। फिर से भारत में एक हो चुका है, ठीक है। अब चलिए देखते हैं यहाँ पे, यानी कि इकतीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, रेलवे द्वारा रेडियो आधारित सिग्नल यहाँ पे जो डिजाइन परियोजना की शुरुआत की गई थी किस वर्ष कानपुर में की गई थी, यानी कानपुर से हुई है आपको पता है, लेकिन किस वर्ष हुई है आपको ये आंसर देना है। बताएं भाई, रेलवे द्वारा रेडियो से जो दिया जाएगा यानी कि वो किस वर्ष दिया गया है। इकतीस का नहीं पता, ये क्वेश्चन थोड़ा टफ है और अगर हम बात करते हैं तो इसका राइट आंसर है आपका दो हज़ार पंद्रह से शुरू कर दिया गया है। क्या किया गया है दो हज़ार पंद्रह से, इसका राइट आंसर है दो हज़ार पंद्रह, सत्रह नहीं भाई, दो हज़ार पंद्रह से ये सिग्नल, रेडियो सिग्नल दिया जाने लगा है। ये मोदी सरकार का एक यानी कि प्रभावशाली कदम है रेल दुर्घटनाओं को बचाने के लिए, रेलवे की यानी कि इंफॉर्मेशन देने के लिए, रेलवे को लेट लतीफ से बचाने के लिए, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है।
देखिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में भूमिगत यानी कि मेट्रो रेल का शुभारंभ कब हुआ था। देखिए यहाँ पे मैंने अभी आपको पहले ही पूछ लिया था किस वर्ष किया गया है, यहाँ पे आपको ये बताना है। और I hope आप इसका आंसर गलत नहीं करो क्योंकि पीछे हम चर्चा कर चुके हैं, आपको एडवांस मैंने जानकारी दे दी थी। चलिए इसका आंसर बता दीजिए फटाफट कि भारत में पहली भूमिगत ट्रेन कब चलाई गई थी, पहली मेट्रो कब चलाई गई थी। फिर आलोक जी आप गलती कर रहे हो, यहाँ पे देखिए आयुषी कह रही हैं, बिल्कुल सही है यहाँ पे कि नाइनटीन एटी फोर में चलाया गया था सर। हाँ बिल्कुल सही है आप भाई, यहाँ पे नाइनटीन एटी फोर में कलकत्ता में चलाया गया था पहला भूमिगत ट्रेन, मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है यहाँ पे, वर्ष दो हज़ार पंद्रह से रेलवे प्लेटफॉर्म टिकट दर क्या है? दो हज़ार पंद्रह से रेलवे जो प्लेटफॉर्म टिकट है, जब हम किसी को छोड़ने जाते हैं, किसी अपने को जब हम प्लेटफॉर्म पे छोड़ने जाते हैं तो हमें प्लेटफॉर्म टिकट लेना होता है, जो कि बहुत जरूरी है और ये हमारे राष्ट्र के विकास में एक सहयोग के माध्यम से है। और यानी कि अगर हम बात करते हैं तो कितने रुपए हैं, यहाँ पे अल्पना कह रही है टेन रुपीज और यहाँ पे विजय कह रहे हैं सर आठ रुपीज। अच्छा यहाँ पे बीस रुपए भी आलोक वर्मा जी कह रहे हैं। अच्छा एक बात बताओ, जितने लोगों ने यहाँ पे आठ और बीस और पंद्रह आंसर दिए हैं, आप मुझे टिकट दिला दो भाई। आठ रुपए में प्लेटफॉर्म का टिकट अगर मिलता है तो प्लीज अगली बार से जब भी मैं कभी छोड़ने जाऊंगा तो प्लीज आप मेरे लिए टिकट ला देना प्लेटफॉर्म का, ठीक है। यहाँ पे ट्वेंटी नंबर जो आंसर दे रहे हैं आलोक वर्मा कह रहे हैं ट्वेंटी, भाई साहब साइकिल स्टैंड का दाम नहीं पूछा गया आपसे कि आपने बाइक खड़ी किया है तो दस रुपए उसका भी लगा दे रहे हैं आप और दस रुपए टिकट भी लगा दे रहे हो कि सर जी बीस रुपए खर्च होते हैं। समझ रहे हैं आप मैं क्या कहना चाहता हूं? यहाँ पे दस रुपए सिर्फ टिकट है, अगर बीस रुपए आपसे उसने लिया है तो आपको उसने उल्लू बनाया है, लूट लिया है, ठीक है। अगली बार ध्यान रखिए कि हाँ बीस रुपए हमको नहीं देना है, ठीक है। देखिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं हम यहाँ पे, भारत में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी का नाम बताइए। आप पहले बता चुके हो विवेक सागर एक्सप्रेस, बिल्कुल सही है आंसर। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं पैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, भारत में प्रथम विद्युत इंजन का निर्माण कब प्रारंभ हुआ था? इलेक्ट्रिक इंजन इंडिया में कब जो है बनाया गया, इसका आंसर दो भाई हमें। पहले विदेशों से हम लाते थे, विदेश हमारे लिए लाता था, लेकिन इंडिया में कब आया है इलेक्ट्रिक इंजन, इंडिया में कब स्थापित किया गया, कब से बनाया गया, आपको ये बताना है। नाइनटीन ट्वेंटी फाइव नहीं भाई, भारत में ये हम विदेश से ला रहे हैं, अंग्रेज हमारे लिए विदेश से ला रहे हैं। उन्नीस सौ पच्चीस में हम आजाद नहीं हुए हैं, अंग्रेजों के गुलाम हैं हम अभी, हमारे यहां नहीं बन रहा है, हम विदेश से ला रहे हैं। इंडिया में कब से बनना शुरू हुआ? अगर इंडिया के बनने की बात करते हैं तो नाइनटीन सेवेंटी वन से इंडिया में इलेक्ट्रिक इंजन बनने शुरू हुए थे। कब से? Nineteen seventy one. I I hope इस आंसर को याद कर लीजिए, नाइनटीन सेवेंटी वन में इंडिया में इंजन बनना शुरू हुआ था, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। यहाँ पे इंटीग्रल कोच फैक्ट्री कहाँ स्थित है? Answer please. Integral coach factory कहाँ स्थित है?
चलिए आंसर फटाफट कर दीजिए भाई। छत्तीस नंबर क्वेश्चन फिर वही है, तो इसका मतलब ही कोई नहीं है। यहाँ पे देखिए रेलवे टिकट पर आरक्षण और ट्रेनों के आवागमन। अच्छा हाँ, छत्तीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार। रेलवे टिकट पर आरक्षण और ट्रेनों के आवागमन की सूचना देने वाले हेल्पलाइन नंबर क्या है? हाँ ये क्वेश्चन अलग है भाई। चलिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन का आंसर बताइए कि ये हेल्पलाइन नंबर क्या है, आंसर बताएं भाई। हेल्पलाइन नंबर ये क्या है जो ट्रेनों के लिए हेल्पलाइन नंबर है? पहले हाँ बिल्कुल सही है, आप देखिए पेरम्बूर आपने आंसर दिया है वो सैंतीस का है, जो कि बिल्कुल सही आंसर है, लेकिन मुझे छत्तीस का आंसर चाहिए। यहाँ पे देखिए जितेंद्र सिंह ने आंसर दे दिया है कि सर एक तीन नौ। हाँ बिल्कुल सही है भाई। आप अगर हम बात करते हैं यहाँ पे देख लीजिए एक तीन नौ ये हेल्पलाइन नंबर है भारतीय रेलवे का। क्या है ये देखिए ध्यान से, एक तीन नौ की अगर हम बात करते हैं तो रेल टिकट आरक्षण और ट्रेनों का आवागमन सूचना, यानी कि अगर आपको ट्रेन बुक करना है मोबाइल यानी कि मोबाइल के माध्यम से करना है, फोन के थ्रू करना है, तो आप ऐसे कर सकते हो। प्लस आपको अपनी ट्रेन की इंफॉर्मेशन लेनी है कि मेरी ट्रेन लेट है या नहीं है, सर ट्रेन कब तक आएगी, कितने प्लेटफॉर्म नंबर पे आएगी, तो आप, आप उसी के अनुसार आप अपने घर से निकलिए। तो वन थ्री नाइन ये आपका हेल्पलाइन नंबर है। ऐसे बहुत से हेल्पलाइन नंबर शुरू किए गए हैं जो कि आपके लिए सिरदर्द के विषय हैं। दस नब्बे है, दस अट्ठानबे है, दस निन्यानबे है, ऐसे बहुत से जो है आपके अनाथ बच्चों के लिए, जो बच्चा आपको रोड पे मिल जाए उसके लिए क्या नंबर है, तमाम ऐसे क्वेश्चंस जो मिल जाएंगे उनके लिए तमाम क्वेश्चंस ऐसे बनते हैं कि कौन कौन से हेल्पलाइन नंबर हैं। यहाँ पे सैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या आता है, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री कहाँ स्थित है? आपके आंसर आ चुके हैं, पेरम्बूर में है, कोलकाता में नहीं भाई साहब, पेरम्बूर में है, ये बिल्कुल राइट आंसर है। और चेन्नई में है ये, अगर पेरम्बूर ना दिया हो तो चेन्नई उसके आगे प्रेफर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है हमारा। रेलवे कोच फैक्ट फैक्ट्री, यहाँ पे रेलवे कोच फैक्ट्री कहाँ स्थापित है? ये तो रेलवे कोच फैक्ट्री आपको बतानी है कहाँ है भाई, बताइए रेलवे कोच फैक्ट्री कहाँ है? चलिए आंसर प्लीज करिए, रेलवे कोच फैक्ट्री कहाँ है भाई साहब? चेन्नई नहीं भाई साहब, यहां पे सही आंसर दो। दोस्तों अब आपके आंसर गलत आ रहे हैं, क्या बात है, आंसर क्यों गलत हुए नहीं पता सर। चलिए कोई बात नहीं। हुसैनपुर कपूरथला ये रेलवे की कोच फैक्ट्री है। कोच जानते हैं ना आप, S one bogie, S two, S three या कहते हो D one, D two, D six हमारा कोच फैक्ट्री, यानी कि हम बात करते हैं आपके कोच हो गए, इस कोच का नाम होता है। ये कोच बनती कहाँ है? ये आपके आपके बनारस में बनते हैं, यानी कि अगर हम बात करते हैं लेकिन बनारस में कहाँ, हुसैनपुर आपका ये इन्होंने बताया था आपको कपूरथला, सॉरी कपूरथला में बनते हैं, कपूरथला पंजाब में है, पंजाब में कपूरथला के हुसैनपुर में आपकी कोच फैक्ट्री है। यानी कि वो कोच जैसे कोच देखिए समझिएगा, यहाँ पे जो कोच आपके जैसे ये कोई कोच है, ठीक है, अगर ये कोच है बुगी का और हम बात करते हैं यहां से उन्होंने जोड़ रखा है, यानी कि इधर से उन्होंने बंद कर रखा है, तो यहां से वो खुला होगा, यहां से खुला होगा, फिर दूसरी वो जो ट्रेन की बुगी होगी उस बुगी में ये जुड़ा होगा, यहां से देखिए। तो यानी कि एक एक बुगी में आप गए तो आप एंट्री दूसरी बुगी में भी कर सकते हो। ये कोच की बात हो रही है, पैसेंजर कोच की बात नहीं हो रही यहाँ पे। पैसेंजर में क्या होता है, पैसेंजर ट्रेनों में आपके यानी कि बुगी लॉक होती है, जिसमें आप हो उसी में रहोगे। लेकिन जो आपके होते हैं एक्सप्रेस जितनी होती हैं उन कोच में क्या होता है, कोचों में एक में कोच में एंट्री की तो आप दूसरे कोच में जा सकते हो, ठीक है। गलती से आप एस टू में चढ़ गए हो और आपको एस फोर में जाना है, उल्टा खड़े हो गए थे आप प्लेटफॉर्म पे, या ट्रेन छूटने के कारण जल्दी से चढ़ गए आप, तो अपने कोच को चेंज कर सकते हो कोच कोच के माध्यम से, यानी कि इसके आराम से आप जा सकते हो। ऐसे कोच बनते हैं यहाँ पे कपूरथला में, हुसैनपुर, ये यानी कहाँ पे ये आपका पंजाब प्रांत में है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। यहाँ पे ध्यान से देखिए, उनतालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है, भारत की पहली semi high speed train Gatimaan Express का सफल परीक्षण तीन जुलाई दो हज़ार चौदह को किया गया। यह ट्रेन कितने किलोमीटर घंटे की रफ्तार से दिल्ली स्टेशन से आगरा के कैंट तक मध्यम में चलाई गई थी? यहाँ की रफ्तार आपको बतानी है, कितने किलोमीटर रफ्तार से ट्रेन चलाई गई थी। नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा आप बता रहे हो यहाँ पे आंसर। यहाँ पे देखिए जितेंद्र कह रहे हैं कि एक सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटा, प्रमोद भी आंसर दे रहे हैं, यहाँ पे संतोष कह रहे हैं एक सौ पचास। राइट आंसर है एक सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ये ट्रेन चलाई गई थी। इसका नाम है गतिमान एक्सप्रेस। ये टेस्ट था एक, अगर टेस्ट क्लियर हमारा हो गया है यानी कि अब हम यानी कि हाई स्पीड ट्रेन अपने देश में चला सकते हैं। बात जानते हैं, देखिए कभी कभी हमें बुरा लगता है, एक बात सुनने में लगता है आपको कि इंडिया में हाई स्पीड ट्रेन नहीं चल सकती है, ठीक है, नहीं चलती हैं। रीजन क्या है गाइज, अगर मैं आपको बताऊं, देखिए समझिएगा ध्यान से, यहाँ पे थोड़ी जज्बाती मत बनिए कि भारत में ऐसा नहीं है, चाइना देखिए कितनी तेज चला रहा है, जापान कितना चला रहा है। अगर हम बात करते हैं तो आप खुद सोचो, भारत की भौगोलिक स्थिति अगर हम बात करते हैं आपकी, तो भारत की भौगोलिक स्थिति ऐसी है कि यहाँ पे कुछ क्षेत्रों में ट्रेन बहुत हाई स्पीड चल सकती हैं, उत्तर भारत में ट्रेनें तेज नहीं चल सकती हैं। रीजन क्या है, उत्तर भारत की जो मिट्टी है वो भुरभुरी है और बहुत नम सॉफ्ट है, ठीक है। यहाँ पे पानी बहुत ज्यादा तराई क्षेत्र है, इसलिए यहाँ पे कभी नहीं तेज चलेंगी ट्रेनें। इनके लिए क्या करते हैं, हमें स्लीपर जो नीचे बनते हैं वो बहुत हमें हार्ड बेस देना होगा। हार्ड बेस देने के कारण यानी कि पटरियां जो है, ट्रेन जो है पटरियों से नहीं उतरेंगी। जितने भी रेल हादसे आप देखते हो वो उत्तर भारत में होते हैं अमूमन तौर पर। यानी कि अगर हंड्रेड परसेंट रेल हादसे इंडिया में देखें अगर, तो अस्सी परसेंट रेल हादसे जो हुए हैं वो उत्तर भारत में हुए हैं, ठीक है। उत्तर भारत की जमीन यानी कि ऐसी नहीं, दक्षिण भारत में ट्रेनें बहुत तेज चलती हैं। साउथ इंडिया की बात करते हैं, आप देखिए वहां पे बिल्कुल, क्योंकि वहां की जमीन पथरीली है, और वो यानी कि अफ्रीका महाद्वीप की जमीन से मैच करती है। काली मिट्टी यानी कि पथरीली जमीन है, ज्वालामुखी जो बनी हुई मिट्टी से वो जमीन है। समझ रहे हैं आप इस चीज को? बल्कि चीन में देखें तो चीन क्या है, हिमालय पर्वत का उधर का इलाका है, पूरा पथरीली जमीन है। तो पथरीली जमीन पर यानी कि बेस मिल रहा है, रफ्तार पकड़ने की बेस मिल रही है, इसलिए वहां पर ट्रेनें तेज चलती हैं। इंडिया में नहीं चल सकती हैं। ये हमारे लिए एक जिसे कहते हैं हमें अपने आप को स्वीकार करना होगा कि इंडिया में अगर हमें चलाना है तो उसके लिए पिलर बनाना होगा, पिलर पर ही ट्रेन हम अच्छी तरह से चला सकते हैं, अन्यथा नहीं चला सकते हैं। लेकिन इंडिया एक ऐसा देश है जो पूरे विश्व के अगर हम बात करते हैं तो पूरे विश्व का वेदर इंडिया लेके चलता है अकेले। यानी कि अगर इंडिया में आपको अगर जाना है स्विट्जरलैंड तो आप कश्मीर घूम लीजिए। इंडिया में अगर आपको बारिश घूमना है यानी कि हम जानते हैं यानी कि हमें भूमध्य रेखा क्षेत्र जाना है तो आप चेरापूंजी चले जाइए। इंडिया में पतझड़ देखना है आप तो राजस्थान चले जाइए। इंडिया में सदाबहार मौसम देखना है तो पश्चिम आप यानी कि वेस्टर्न घाट चले जाइए। इंडिया में सभी मौसमों का आनंद ले सकते हैं आप, पूरे विश्व के जितने जो मौसम का एंजॉय करते हैं आप वो इंडिया में कर सकते हैं। इंडिया में बर्फबारी देखनी है आप तो चले जाइए कश्मीर और शिमला चले जाइए, आप बर्फबारी देख लीजिए आप। इंडिया में जो भी चाहते हैं आप, इंडिया एक ऐसा प्लेस है यानी कि हमें गर्व है कि हम भारत में हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है यहाँ पे। रेल कोच फैक्ट्री की स्थापना कब हुई थी? आपको रेल कोच फैक्ट्री में आपने बताया कहां थी, अब यहां पे बताना है कि इसकी स्थापना कब हुई थी। चलिए इसका आंसर कर दीजिए भाई, इसकी स्थापना कब हुई थी रेल कोच फैक्ट्री की? तो यहां पे देखिए आंसर दिया जा रहा है नाइनटीन एटी थ्री में, सुमित कह रहे हैं, अच्छा ठीक है, अतुल कह रहे हैं यहाँ पे सर नाइनटीन एटी थ्री होगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे नाइनटीन एटी सिक्स आंसर आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करते हैं नाइनटीन एटी एट में पहली रेल कोच फैक्ट्री की स्थापना की गई थी, ठीक है। समझ गए कहां की गई थी? रेलवे कोच फैक्ट्री जो बनाई गई थी वो नाइनटीन एटी एट में बनाई गई थी, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है हमारा। भारत और पाकिस्तान के बीच चलने वाली रेलगाड़ी कौन सी है? बताओ भाई, भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी ट्रेन चलती है? Answer please. चलिए आंसर कर दीजिए इसका फटाक से आंसर क्या होगा? समझौता। राहुल गुप्ता कह रहे हैं सर समझौता एक्सप्रेस है। स्वप्निल कह रहे हैं समझौता एक्सप्रेस, यानी कि हम बात करते हैं तो भारत और पाकिस्तान की भी समझौता एक्सप्रेस है। मैंने आपको एक दिन क्वेश्चन किया था कि आपको जब आपकी बनाई जा रही थी आपकी पाइप, भारत और अफगानिस्तान के बीच में कौन सी पाइप चलती है, तो बताया गया था मैंने आपको, तब ये क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था, ठीक है। गैस पाइपलाइन की बात चली थी ना, तब ये क्वेश्चन मैंने पूछा था करंट अफेयर की क्लास में। फिर मैंने आपको बताया भी था कि भारत और बांग्लादेश के बीच में कौन सी ट्रेन चलाई जाती है, यहां पाकिस्तान की थी। अब मुझे बता दो भारत और बांग्लादेश के बीच में कौन सी ट्रेन चलती है, फटाक से आंसर दे दो भाई, आप जल्दी से आंसर कर दो भाई। भारत और बांग्लादेश के बीच में कौन सी ट्रेन चलाई जाती है?
गतिमान एक्सप्रेस, मैत्री एक्सप्रेस। रवि कुमार गुप्ता का राइट आंसर है मैत्री, बिल्कुल सही आंसर कह रहे हो भैया। मैत्री एक्सप्रेस जो ट्रेन है वो किसके बीच है? और Maitri pipe gas pipeline Pakistan Afghanistan के बीच में थी। यहाँ पे मैत्री एक्सप्रेस ट्रेन जो है आपका अफगानिस्तान और आपका किसके सॉरी बांग्लादेश बांग्लादेश और भारत के बीच में मैत्री चलता है, यानी कि समझौता हमारे बीच पाकिस्तान के बीच में है, मित्रता हमारे किससे है? बांग्लादेश से है। ठीक है, यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, भारत में सबसे तेज गति से चलने वाली रेलगाड़ी कौन सी है? आपको बताना है कि भारत में सबसे तेज गति से चलने वाली ट्रेन कौन सी है, आंसर प्लीज करिए। शताब्दी एक्सप्रेस, बिल्कुल सही आंसर शताब्दी एक्सप्रेस। गतिमान नहीं भाई, शताब्दी एक्सप्रेस। देखिए दो तीन ट्रेनें ऐसी हैं जो आपको क्लैश करेंगी, गतिमान एक्सप्रेस, शताब्दी एक्सप्रेस, दुरांतो एक्सप्रेस। ठीक है, दुरांतो ट्रेन, ये दुरांतो ट्रेन जो होती है, जैसे कि आपने देखा होगा जब ममता बनर्जी रेल मंत्री थी तो उन्होंने घोषणा किया था कि भारत में दुरांतो ट्रेन बहुत ज्यादा चलनी चाहिए। दुरांतो यानी कि दो राज्यों के बीच या दो स्थानों के बीच वो सिर्फ बड़े दो प्लेटफॉर्म में रुकेंगी और सबसे कम समय में आपको पहुंचाएंगी। ये होती है दुरांतो एक्सप्रेस। जैसा कि आप जानते हैं पश्चिम, अगर हम बात करते हैं तो वहां पश्चिम बंगाल से भारत के यहाँ पर उत्तर भारत की ओर आइए आप, अगर कानपुर बनारस आपको आना हो तो दुरांतो ट्रेन काफी है जो आपको तुरंत लेकर के चली जाती हैं। ठीक है, बिहार से भी चलती है, जो पश्चिम बंगाल होते हुए बिहार से आती हैं, तो काफी ट्रेनों को आप पकड़ सकते हैं। ये दुरांतो एक्सप्रेस कहलाती हैं, बहुत कम समय में बहुत कम जगह ही रुकती हैं, ये स्टॉपेज इनका बहुत खास होता है। तो ऐसे कुछ ट्रेनें हैं जो आपको क्लैश कर जाएंगी, लेकिन गतिमान आंसर इसका नहीं है। शताब्दी एक्सप्रेस का राइट आंसर सबसे तेज भारत में चलती है शताब्दी एक्सप्रेस। कभी कभी लोग कहते हैं क्या शताब्दी लिखा रहेगा, राजधानी लिखा रहेगा, तो राजधानी टिक नहीं करोगे आप, शताब्दी एक्सप्रेस टिक करोगे। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है हमारा। यहाँ पे देखिए, देश में पहले बुलेट ट्रेन किस यहां पे किसके मध्य चलाई गई थी? पहली बुलेट ट्रेन किसके मध्य चलाई गई थी आपको बताना है यहां पे। आंसर प्लीज, चलिए जल्दी फटाफट बता दीजिए कब चलाई गई थी, ये नहीं बताने वाला मैं क्योंकि अगला क्वेश्चन उसी पे होगा आपका। ठीक है, बताएं भाई, भारत में पहली बुलेट ट्रेन किसके बीच चलाई गई थी? बंबई और अहमदाबाद के बीच में। अहमदाबाद एट मुंबई बिल्कुल सही है, अहमदाबाद और बंबई के बीच में, मुंबई और अहमदाबाद के बीच में, बिल्कुल सही आंसर है। बंबई और अहमदाबाद के बीच में पहली मेट्रो ट्रेन, पहली बुलेट ट्रेन चलाई गई थी। ठीक है, चलिए देखते हैं यहाँ पे कौन सा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। चौवालीस नंबर क्वेश्चन, भारत का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कौन सा है बताएं। अभी उसकी लंबाई दी गई थी, अब प्लेटफॉर्म पूछ रहा है, सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कौन सा है भारत में? गोरखपुर, बिल्कुल सही है, जो अपडेट रहिएगा बिल्कुल, खड़गपुर मत कर दीजिएगा। कभी कभी नेट पे अगर पुराने मैटर्स की बात करें तो पुराने मैटर में जो अपडेटेड नहीं है, जो कई सालों से बार बार वही घिसे पिसे रिपीट किए जा रहे हैं, तो वहां पे खड़गपुर लिखा होगा। आप खुद समझदार इतने हैं, एक्टिव इतने हैं कि आप कह सकते हो कि भैया क्या होगा, गोरखपुर, जिसकी अभी लंबाई थोड़ी देर पहले हम लोगों ने देखी थी ना, याद है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, जीवन रेखा एक्सप्रेस कब चलाई गई थी? लाइफ लाइन आपकी कब चलाई गई थी, ये आंसर दें मुझे, बताएं भाई। जीवन रेखा एक्सप्रेस, आंसर बताइए इसका। चलिए आंसर इसका बताएं, जीवन रेखा एक्सप्रेस।
ऑप्शन दे रहा हूं, नाइनटीन नाइंटी वन, दो हज़ार चार, दो हज़ार छह या दो हज़ार आठ। आंसर प्लीज, आंसर प्लीज जल्दी करें। नाइनटीन नाइंटी वन देखिए यहां पे आया है, एस के पी जो है आप कह रहे हैं बिल्कुल सही आंसर है। नाइनटीन नाइंटी वन में इंडिया में पहली लाइफलाइन रेखा चलाई गई थी। दो हज़ार आठ नहीं है भाई, मैंने आपको ऑप्शन दिया था दो हज़ार चार, दो हज़ार, नाइनटीन नाइंटी वन कहा था, दो हज़ार चार कहा था, दो हज़ार आठ का, दो हज़ार छह का था। नाइनटीन नाइंटी वन ही इसका राइट आंसर है। क्या है ये? ये रेल यात्री वर्ष था और इसको कहते हैं कि लाइफलाइन रेखा, यानी कि अगर हम बात करते हैं, ध्यान समझिएगा, ये एक संबंध में जोड़ सकते हैं आप, वो ट्रेनें चिकित्सा ट्रेनें, अगर मान लीजिए ट्रेन हादसा हुआ तो ट्रेन हादसे के दौरान अगर कोई ट्रेन पहुंच रही है आप तक, जो कि अपने आप में एक हॉस्पिटल में कन्वर्ट है, एक बुगी में, यानी कि वो इंपॉर्टेंट चार पांच बुगियां होती हैं और वो लेके चलती हैं आपकी, यानी कि जहां पे दिक्कतें होती हैं वहां पे पहुंचती हैं, तो इसे लाइफ लाइन यानी कि जीवन रेखा ट्रेन कहा जा रहा है। आपको ये जीवन देने आ रही है, ठीक है, आपको यानी कि अस्पताल तक मुहैया करा रही है, यानी ट्रेन में हॉस्पिटल बना दिया गया है, समझ गए। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारत के किस राज्य में रेलवे लाइन नहीं है, बताएं किसमें रेलवे लाइन नहीं है। ऑप्शन ले लीजिए आप, यहां पे देखिए मेघालय आंसर ही आ गया है, बिल्कुल राइट आंसर है। मेघालय में भाई साहब अभी रेलवे लाइन नहीं है, लेकिन मिजोरम में अभी हाल ही में ट्रेन चलाई गई थी, ठीक है, ध्यान रखिएगा, मिजोरम में ट्रेन चलाई गई है। सिक्किम में देखिए आंसर आ रहा है, सिक्किम में भी नहीं है, हाँ सिक्किम में भी, लेकिन नैरो गेज सिक्किम में है। और सबसे हैरानी की बात अगर हम कहें, अरुणाचल प्रदेश में जो हमारे सीमा पर जो बॉर्डर पर जवान है, अरुणाचल प्रदेश में पूरे में ट्रेन नहीं है, सिर्फ लास्ट में है। क्योंकि अगर मैं आपसे बात बात बताऊं गाइज, एक बार मैं खुद ट्रेन से यात्रा करते समय मैं पश्चिम बंगाल गया था, वहां से जब कुछ लोग लौट रहे थे तो साथ में हमारे आर्मी के जवान भी होते हैं जो जो कि यानी कि देश के गौरव हैं, उनसे जब प्लेटफॉर्म पे हमारी आप, उनकी वार्तालाप चल रही थी, असम राइफल के जवान थे, उन्होंने कहा कि भाई साहब अभी ट्रेन यहाँ पे नहीं है, हम लोगों को यानी कि अरुणाचल प्रदेश से निकल करके असम आना पड़ता है और असम से वो प्लेटफॉर्म से ट्रेन पकड़ते हैं अपना। ये एक बड़ी दुखद बात थी, ये दो साल पहले की बात थी कि ऐसा कुछ भारत में आज भी है, ठीक है। कुछ चीजें ऐसी हैं जिनको सुन करके आप शायद बहुत तकलीफ में आ जाओगे। अरुणाचल प्रदेश में कभी कोई पी एम दौरा करने नहीं जाते हैं, ना कभी सिक्किम कोई पी एम दौरा करने जाते हैं। अगर सिक्किम में कभी दौरा करने गए भी, दो हज़ार तेरह में भूकंप आया था तो आपके मनमोहन सिंह गए थे, ठीक है, जिस पर तुरंत चीन आपत्ति जताता है। चीन कहता है कि आप क्यों यहाँ पे आए हो, ये हमारा भूभाग है। ऐसे अरुणाचल प्रदेश में अगर हम बात करते हैं तो ये भी कुछ बातें हैं जो सियासी मुद्दे हैं जिनका आज तक कोई अंत नहीं मिल पाता कि बात क्या है, आखिर किस बात पर ये है जो यहाँ पे ऐसा कुछ है। हमारे खुद के पी एम वहां पे कभी दौरा नहीं करने जाते हैं, बहुत ही कम केसेस ऐसे होते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखते हैं हमारा क्वेश्चन क्या कहता है अगला।
यहाँ पे सैंतालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय रेल का रेल लाइन की लंबाई की दृष्टि से विश्व में कौन सा स्थान है? रेल का यानी कि भारतीय रेलवे रेल की लंबाई में कौन सा स्थान रखती है विश्व में? एशिया में नहीं बताना है, विश्व में बताना है। विवेक कुमार कह रहे हैं सर सेकंड नंबर पर रखती है, जबकि राहुल कह रहे हैं सर फोर्थ नंबर पे है। राहुल का आंसर सबसे पहले आया था, ठीक है। अगर हम बात करें, देखिए यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है, चौथा स्थान हमारा विश्व में है। एशिया में हमारा दूसरा स्थान है, चीन का स्थान नंबर वन है, ठीक है। अमेरिका है, चीन है, जापान है, फिर इंडिया आता है। चीन ने आगे अपने आप को कर लिया है, जापान को पीछे करते हुए आगे निकल चुका है और अमेरिका नंबर वन पे है, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है, ध्यान से समझिएगा, भारतीय रेल का सर्वाधिक रेलगाड़ी चलाने वाला यानी कि ट्रेनों को चलाने वाला स्टेशन कौन सा है? सबसे अधिक कौन से प्लेटफॉर्म पे ट्रेनें आती हैं और जाती हैं पूरे भारत में, उस प्लेटफॉर्म का नाम बताना है। आंसर प्लीज जल्दी करो, आप सब जल्दी करिए भाई, फास्ट। कौन से ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे भारत में सबसे अधिक ट्रेनें आती हैं जाती हैं? यूपी में कौन भाई, यूपी कोई प्लेटफॉर्म थोड़ी ना है। आप आंसर कर रहे हो यूपी, उत्तर रेलवे, ऐसा नहीं है। मुझे आंसर चाहिए, प्लेटफॉर्म का नाम चाहिए कि बंबई है, कौन सा है वो, मेघालय है, मिजोरम है, कौन सा आप दे रहे हो? यूपी, यूपी सही है। यूपी में कौन सा ऐसा स्थान है, प्लेटफॉर्म कौन सा है कि जहां पे ट्रेन सबसे ज्यादा आती है? ठीक है, यूपी में कानपुर एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे पर डे तीन सौ ट्रेनें गुजरती हैं, ठीक है। I hope इसको याद। लखनऊ नहीं, लखनऊ नहीं है, यहां पे कानपुर उत्तर प्रदेश का एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि पूरे भारत में सबसे ज्यादा ट्रेनों को पास कराने वाला प्लेटफॉर्म है। तीन सौ ट्रेनें यहां से पास होती हैं। गाजियाबाद नहीं है भाई साहब, यहां पे Kanpur is the right answer है, आप इसे चेक कर सकते हो, ठीक है। ये बहुत अलग ही क्वेश्चन था यहाँ पे। चलिए देखते हैं आपका क्वेश्चन क्या कह रहा है। उनचास नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि स्वतंत्र भारत का पहला रेल बजट किसने प्रस्तुत किया था? स्वतंत्र भारत का रेल बजट पहले किसने पेश किया था? आजाद भारत का पहला रेल बजट किसने पेश किया था? Answer please, answer please. यहां पे देखिए जॉन मथाई, ठीक है, जितेंद्र सिंह कह रहे हैं सर जॉन मथाई। जितेंद्र साहब बिल्कुल आंसर आपका सही है, बहुत सही आंसर है दोस्त, ठीक है। कि अगर हम बात करते हैं तो जॉन मथाई देश के पहले यानी कि आजाद भारत में रेल बजट को पेश करने वाले पहले वित्त वित्त मंत्री हैं, रेल के मंत्री, ठीक है, रेल मंत्री पहले हैं जिन्होंने आजाद भारत में पेश किया था। ध्यान समझना है, यही रेल मंत्री यानी कि अगर हम बात करते हैं पहले रेल मंत्री आसिफ अली थे जो कि आजाद भारत में उस बनाए गए, लेकिन बजट पेश करने का सौभाग्य इनको नहीं प्राप्त हुआ था। ये बजट प्राप्त करने का सौभाग्य है उन्नीस सौ पचास में इनको प्राप्त हुआ था जॉन मथाई जी को, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। पचास नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, last question, railway staff college कहां स्थापित किया गया है?
बड़ोदरा, क्या बात है, जैसे ही क्वेश्चंस खत्म नहीं हुआ ऐसे आंसर आ गया। मोहम्मद शकील अहमद, बहुत फास्ट हैं आप। यानी कि बड़ोदरा की बात करते हैं तो Vadodara is the right answer है, क्योंकि यहां पे अगर हम बात करते हैं तो ये यानी कि जल्द ही हाल ही में खोला गया था, ठीक है। अब मेरा एक क्वेश्चन आपके लिए था कि भारत में पहले ही बुलेट ट्रेन कब चलाई गई थी, आंसर प्लीज। जिसका आंसर आपने दिया ना कि अहमदाबाद से उसके बीच चलाई गई थी। आप मुझे बंबई से अहमदाबाद के बीच में अब मुझे बता दीजिए आप कि पहले किस दिन यानी कि भारत में बुलेट ट्रेन चलाई गई थी, कब चलाई गई थी। ये एक ये प्रैक्टिकल था, टेस्ट था, ईयर मुझे बता दीजिए भारत में क्या बुलेट ट्रेन चलाई गई तो किस वर्ष चलाई गई है। ये लेटेस्ट में हाल ही में खबर है इसलिए मैं कह रहा हूं, आप बता दीजिए प्लीज। सत्रह सितंबर दो हज़ार सत्रह। अरे दोस्त जितेंद्र दोस्त बिल्कुल थोड़ा सा गलती रह गई है जितेंद्र सर, बिल्कुल आप बहुत सही तैयारी आपकी चल रही है। रेलवे की बात करें यार तो यहां पे देखिएगा चौदह सितंबर, ठीक है, चौदह सितंबर दो हज़ार सत्रह को यह टेस्ट किया गया था, प्रयोग, ठीक है, जो कि सफल रहा। चौदह सितंबर हिंदी दिवस के दिन ही भारत में बुलेट ट्रेन चली थी। हम ऐसे पढ़ सकते हैं, ऐसे याद कर सकते हैं, ठीक है। नीतू गौतम जी नहीं, दो हज़ार सोलह में नहीं, दो हज़ार सोलह में लखनऊ में मेट्रो का चलाया गया था, मेट्रो उद्घाटन किया गया था एक दिसंबर दो हज़ार सोलह को लखनऊ में मेट्रो चला था। उत्तर प्रदेश में पहली बार मेट्रो का शुभारंभ किया गया था, ठीक है। जो आपका क्वेश्चन आ रहा है, आप कहां से आंसर दे रहे हो ये भी समझ में आ जाता है कि आप कहना क्या चाहते हो, ठीक है। दूसरी बात, एक सबसे बड़ी आपको खबर बता दें, कल आपकी होल्ड भागिएगा नहीं, समझ लीजिए पहले, कल जो आपका टेस्ट होना है जो कि दोपहर में एक बजे होता था, वो दोपहर में एक बजे ना होकर के सुबह दस बजे होगा, ठीक है। यानी कि आपको टेन ए एम पर आना है लाइव, ठीक है। यानी कि कल जो सेकंड टेस्ट आपका होना है, जिसे कहते हैं ना ग्रैंड टेस्ट पार्ट टू जो आपका होना है, वो कल दस बजे सुबह आयोजित किया जाएगा। आप सभी अपने अपनों को ये बात बता दीजिएगा और लिंक उन तक फॉरवर्ड कर दीजिएगा कि भैया कल एक बजे क्लास नहीं होनी है, कल दस बजे ये क्लास होनी है और आपको टेस्ट देने आपको कितने बजे आना है, दस बजे आना है। एक बात और, आप सब में काफी लोगों को ये शिकायत है कि सर जो है ये दोपहर का समय थोड़ा सा आप ऊपर कर लीजिए, ठीक है। आपके सामने हम दो ऑप्शन दे देते हैं, आप बता देना, क्योंकि कल तो टेस्ट आपका दस बजे होना ही होना है, लेकिन एक चीज समझ लो, अपने अपनों को बता दें। देखिए आप लोग यहाँ पे काफी आप लोग कमेंट्स कर रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल अच्छा लग रहा है कि हाँ सर आप इससे बिल्कुल राजी हो, यानी कि ये दोपहर का समय थोड़ा ऑड है, सोने का समय होता है ना, यानी कि हमें थोड़ी सी कूलर मिल जाए, ए सी मिल जाए, हम आराम से सो लें मस्ती में ना, ये इसीलिए खुशी मनाई जा रही है ना। चलिए ठीक है, लेकिन दोपहर में सोएंगे नहीं, अगर क्लास दोपहर से हट रही है इसका मतलब दोपहर में सोएंगे नहीं, हमें सिलेक्शन लेने के बाद फिर अच्छे से चौड़े होकर के सोना है हमको, ठीक है। देखो एक बात समझ लो, अगर ये सुबह आपकी जो क्लास है कल दस बजे हम अगर कर रहे हैं, यानी कि हम बात करते हैं टेन ए एम की अगर हम बात कर लेते हैं, तो अगर ये क्लास यानी कि इसके बाद प्रॉपर वे में अगर आपकी क्लास को अगर हम क्या कर लें, शाम को कर लें, शाम को एट टू नाइन कर लें या नाइन टू टेन कर लें, ठीक है। आप अपने हिसाब से कमेंट्स बॉक्स में बोल देना कि सर ये टाइम हमको, यानी कि जीएस की जो क्लासेस हैं हम इस टाइम में स्टेबल हैं, हमें ये टाइम चाहिए सर, इस टाइम हम बहुत फ्री होते हैं और हम एंजॉय के साथ देख सकते हैं। क्योंकि आप में से बहुत से लोग आते रहते हो जाते रहते हो, दोपहर का आपका जो सीन रहता है ये कुछ ऐसा चलता रहता है, आते तो आप बहुत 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 संख्या में आते हो, लेकिन बहुत जल्दी आप क्या करते हो, डम कर जाते हो, ठीक है। तो यानी कि दिक्कतें कहाँ आ रही हैं वो करिए। देखिए आपने आंसर देना शुरू कर दिया, सर नौ से दस कर दीजिए सर प्लीज, ठीक है, आठ से दस कर लीजिए सर, ठीक है। अपने कमेंट्स में अपने आप जो आपको टाइम चाहिए जीएस के लिए, नाइट का चाहिए, मॉर्निंग का चाहिए, इवनिंग का चाहिए, जो भी चाहिए आप अपने कमेंट्स बॉक्स में छोड़ दीजिएगा, ठीक है। दोपहर में नहीं चाहते हो आप तो दोपहर को आप हटा दीजिएगा, अपने कमेंट्स बॉक्स में आप इसे छोड़ दीजिएगा, ठीक है। हमारी टीम इसे जब पढ़ेगी, सर्च करेगी, तो आपके लिए यानी कि शेड्यूलिंग कर दी जाएगी कि भैया ये आपकी जो है कब कब आपकी क्लासेस चलेंगी। ओके, एक से दो ठीक है सर, अतुल वर्मा कह रहे हैं, बाकी और लोगों के आंसर नहीं आ रहे हैं कि सर एक से दो सही है। देख लीजिएगा जैसा भी आपको लगता है, मैंने आपके ऊपर छोड़ रखा है, ये आप डिसाइड करोगे, ठीक है। अच्छा एक बात और, जो आपका टेस्ट है ये टेस्ट भूलेंगे नहीं, कल फाइनल टेस्ट है, यानी कि पार्ट टू आपका टेस्ट है, यानी पैंतीस क्वेश्चंस लेने हैं। मैंने आपसे कहा था ना कुछ गलतियां रह गई थी पहले टेस्ट में, जिसको उन गलतियों को दूर करते हुए यहाँ पे ट्वेंटी थर्टी फाइव क्वेश्चंस आपको करने हैं, आंसर देने हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं गाइज। और हाँ प्लीज आप अपनों को ये बात बता दीजिए, लिंक शेयर कर दीजिए, फॉरवर्ड कर दीजिए उन्हें, और एफ बी के पेज को लाइक करते रहिए गाइज, क्योंकि आप खुद जान रहे हैं ये बात, आप खुद समझ सकते हैं कि आपको इस चैनल पे क्या मिल रहा है। ये आपका अपना चैनल है your classes, ठीक है। जैसा कहोगे जो कहोगे वो मिलेगा, बस हमें सिलेक्शन दिलाना है, ठीक है। तो I hope आप मेरी बात को समझ चुके होंगे, ठीक है। तो प्लीज सब्सक्राइब और शेयर लाइक सब कुछ करते रहिए, सब्सक्राइब प्लीज गाइज।